तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में। तो यहाँ पे मैंने जो इस वीडियो के अंदर जो पिछला पार्ट है वो भी जो मर्ज कर रखा है। अगर आपने पिछला पार्ट देख रखा है तो प्लीज़ यहाँ पे जो है थोड़ा इसको स्किप कर लीजिएगा और 26 मिनट के बाद आपको जो नया पार्ट देखने को मिल जाएगा, और नहीं तो नीचे टाइमलाइन होगी, वहाँ पे क्लिक कीजिएगा और आप डायरेक्ट नए पार्ट में पहुँच जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को।
जी एक बार आप यहाँ पर जो है डंजन के अंदर जा रहे हैं, लेकिन तभी आपको वहाँ पे एक रास्ता दिखाई देता है और आप जैसे ही उस रास्ते के अंदर जाते हैं, यहाँ पे जो है बहुत बड़ा मॉन्स्टर दिखाई देता है और उस मॉन्स्टर को देख के आप बहुत ज़्यादा डर जाते हो। तभी जो मॉन्स्टर होता है वो आपके ऊपर ही हमला कर देता है और आपको यहाँ पे खा जाता है। लेकिन आप जैसे यहाँ पे उठते हो और आप देखते हो कि भले ही उस मॉन्स्टर ने आपको खाया हो, लेकिन आप जो है अभी तक जिंदा हो, आप जो है एक अनडेड मॉन्स्टर बन चुके हो, तो आप क्या करोगे? तो ये कहानी है राइटो नाम के एक लड़के की, जो यहाँ पे गलती से एक डंजन के अंदर चला जाता है और वहाँ पे इसको एक मॉन्स्टर खा जाता है और वो एक अनडेड मॉन्स्टर बन जाता है। हमें यहाँ पे फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे राइटो हमेशा की तरह उठ के यहाँ पे जो है तैयार हो रहा होता है गिल में जाने के लिए। जिसके बाद हम देखते कि यहाँ पे राइटो गिल में आ जाता है और ये कहता है कि यहाँ पे जो क्विज है वो जो है रैंक के हिसाब से मिलते हैं बंदों को। तभी यहाँ पे कुछ बंदे राइटो के पास आते हैं और ये बोलते हैं क्या आज तुम फिर से जो यहाँ पे डंजन है उसके अंदर जाने वाले हो? तो राइटो बोलता है कि हाँ, अगर मुझे कोई और यहाँ पे रिक्वेस्ट नहीं मिली तो। जिसके बाद बंदे चले जाते हैं। यहीं पे जो राइटो होता है ये बोलता है लगता है कि मुझे डंजन के अंदर ही जाना पड़ेगा। जिसके बाद राइटो बोलता है कि यहाँ पे जो एडवेंचरर हैं वो ज़्यादातर ग्रुप में काम करते हैं, लेकिन मैं अकेला काम करता हूँ क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हूँ। जिसके बाद ये जो होता है यहाँ पे निकल जाता है डंजन की तरफ और ये पहुँच जाता है उसी डंजन के अंदर और ये अंदर जाके यहाँ पे जो होता है इधर उधर देख रहा होता है। तभी राइटो को यहाँ पे एक नया रास्ता दिखाई देता है और राइटो कहता है कि ये तो डिस्कवरी है, लगता है कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा खजाना होगा। और इसके बाद ये जो होता है अंदर चला जाता है। फिर हम देखते हैं कि राइटो यहाँ पे जब अंदर जाता है तो ये देखता है कि यहाँ पे बहुत बड़ा ड्रैगन मॉन्स्टर जो है खड़ा है और यहाँ पे ये जो होता है सीधा राइटो को जो होता है खा जाता है। यहाँ पे राइटो बोलता है कि उस ड्रैगन ने मुझे खाया था लेकिन मैं मरा नहीं हूँ, मैं जो टोटली यहाँ पे जो एक Skeleton बन चुका हूँ। अगर मैं मरा होता तो मेरे पास कोई मेमोरी नहीं रहती, लेकिन मेरे पास मेमोरीज है, इसका मतलब मैं जो हूँ अभी जिंदा हूँ। मुझे लगता है कि पहले मुझे जो है यहाँ पे जो टाउन है वहाँ पे जाना चाहिए। फिर ये सोचता है कि नहीं, अगर मैं टाउन में गया तो वो मुझे मॉन्स्टर समझ के यहाँ पे जो है मार डालेंगे। फिर राइटो यहाँ पे पागल सा होने लग जाता है, जिसके बाद ये कहता है कि नहीं, मुझे पहले शांत होना पड़ेगा और ये यहाँ पे जो है जाना शुरू कर देता है आगे। राइटो बोलता है कि मैं यहीं पे रहूंगा और मैं यहाँ पे जो बंदे हैं उनका जो है आने का इंतजार करूंगा, अगर कोई मुझे ढूंढते हुए आएगा तो हो सकता है कि वो मेरी हेल्प कर सके। लेकिन दिक्कत ये है कि अगर कोई एडवेंचरर यहाँ पे आता है तो आखिरकार मैं उससे हेल्प कैसे मांगूंगा, क्योंकि मैं तो बोल ही नहीं पा रहा हूँ। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे एक मॉन्स्टर आ जाता है। यहाँ पे राइटो जो होता है कहता है कि मुझे इसको मारना पड़ेगा, लेकिन ये जैसे ही तलवार उठाता है यहाँ पे राइटो नीचे गिर जाता है। मॉन्स्टर जो है इसको मारने वाला होता है लेकिन एकदम से नीचे गिर जाता है क्योंकि उसकी पैर की हड्डी जो होती है यहाँ पे टूट चुकी होती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे राइटो जो होता है ये कहता है, लगता है कि मैं अपने सोर्ड का इस्तेमाल नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मेरी सोर्ड मेरे लिए काफी भारी है। जिसके बाद यहाँ पे राइटो जो होता है अपने मैजिकल पावर का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे सीधा जो मॉन्स्टर होता है उसके सर पे मार देता है और यहाँ मॉन्स्टर मर जाता है। सही मॉन्स्टर यहाँ पे मरता है, उसके अंदर से कुछ एनर्जी बाहर आ जाती है और वो एनर्जी यहाँ पे साइटो को जो है मिल जाती है। और जिसके बाद ये जो होता है यहाँ पे सोच रहा होता है कहीं ये वही तो नहीं। जिसके बाद हम फ्लैशबैक का सीन देखते हैं जहाँ पे एक लड़की इसको बता रही होती है कि जो यहाँ Skeleton मॉन्स्टर है वो जो है इवोल्व होते हैं और वो एक जो है घोल बन सकते हैं। जिसके बाद साइटो बोलता है कि अच्छा ये बात है क्या। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे साइटो यहाँ बोलता है कि जो गोल होते हैं वो भी जो होते हैं आदत होते हैं, लेकिन उनके ऊपर मांस होता है और दिखने में बिल्कुल जो है ह्यूमन की तरह लगते हैं। जिसके बाद साइटो जो होता है यहाँ पे आगे की तरफ जा रहा होता है और हम देखते हैं कि ये यहाँ पे आके एक और मॉन्स्टर को मार देता है और इसकी एनर्जी भी साइटो के अंदर चली जाती है। फिर साइटो यहाँ पे एक जो स्लिम होता है उसको मार देता है और उसके बाद स्लिम को जो है यहाँ पे इकट्ठा कर लेता है ताकि ये जो है इसको बेच सके। जिसके बाद साइटो जो होता है यहाँ पे बैठा होता है एक जगह पे और ये बोलता है कि मुझे जो है नींद नहीं आ रही और ना मैं जो हूँ यहाँ पे कुछ खा सकता हूँ। फिर इसके बाद ये जो होता है यहाँ पे ब्रेड के ऊपर जो होता है एक मैजिक कर देता है जिससे ब्रेड यहाँ पे जो है फ्रेश रहे और जब ये ठीक हो जाए तो ये इसे खा पाए। यहाँ पे सेटो कहता है कि चलो मुझे आगे की तरफ चलना चाहिए और मुझे जितने हो सके उतने मॉन्स्टर मारने चाहिए और ये जो होता है वैसा ही करता है। यहाँ पे बहुत सारे मॉन्स्टर को मार रहा होता है लगातार। तभी एक बहुत बड़ी स्लिम को मार देता है। स्लिम को मारने के बाद यहाँ पे जो स्लिम की जेली होती है वो जो होती है साइटो के ऊपर लगना शुरू हो जाती है और यहाँ पे जो साइटो होता है वो जो होता है इवोल्व हो जाता है यहाँ पे जो है घोल के अंदर। और साइटो बोलता है कि ये देखने में थोड़ा अजीब लग रहा है लेकिन आखिरकार मेरे ऊपर मांस है। और जिसके बाद ये बोलता है इस तरह से मैं जो यहाँ पे जो बंदे हैं उनसे जो है मिल सकता हूँ और बातचीत कर सकता हूँ। फिर साइटो यहाँ पे बोलने की कोशिश कर रहा होता है लेकिन ये बोल नहीं पा रहा होता। फिर कहता है कोई बात नहीं, मैं प्रैक्टिस करूंगा तो बोल पाऊंगा। फिर यहाँ पे जो साइटो होता है वो जो होता है बहुत सारे जो गोबलिन होता है उनको जो है तो मारने के लिए तैयार होता है और इस सभी गोबलिन को यहाँ पे मार देता है और जिसके बाद इनकी पावर भी ये ले लेता है। यहीं पे हम एक लड़की को देखते हैं जो यहाँ पे एक मॉन्स्टर से फाइट कर रही होती है। जिसके बाद हम देखते हैं लड़की यहाँ पे जो है मॉन्स्टर को मार देती है। यहीं पे सेटो इसको देख रहा होता है और ये बोलता है कि इतने टाइम के बाद मैंने किसी इंसान को देखा है। ये कहता है क्या मैं इसके पास जाऊं, लेकिन ये जो है काफी डर जाएगी क्योंकि इसे लगेगा कि मैं एक मॉन्स्टर हूँ। तो ये जो होता है चुपचाप से उसके पीछे जा रहा होता है और यहाँ पे जो लड़की होती है वो भी आगे जा रही होती है। तभी इसके आगे एक Skeleton मॉन्स्टर आ जाता है। लड़की जो होती है उससे फाइटिंग कर रही होती है, लेकिन यहाँ पे जो Skeleton मॉन्स्टर होता है वो जो होता है लड़की से नहीं हारा होता और यहाँ पे लड़की जैसे ही उसके ऊपर तलवार से हमला करती है यहाँ पे Skeleton मॉन्स्टर उसकी तलवार को ही पकड़ लेता है। तभी यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है यहाँ पे आ जाता है और वो यहाँ पे आके जो Skeleton मॉन्स्टर होता है उसको जो होता है यहाँ पे बुलाता है अपनी तरफ और यहाँ पे जो होता है उसके ऊपर हमला कर देता है और एक ही बार में इसको जो है खत्म कर देता है। फिर यहाँ पे लड़की को बोलता है कि मेरा नाम सेटो है। यहाँ पे जो लड़की होती है ये बोलती है कि तुम मुझसे दूर रहो, तुम जो एक मॉन्स्टर हो। और यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कि नहीं मैं मॉन्स्टर नहीं हूँ, मैं जो एक एडवेंचरर हूँ। तो यहाँ लड़की बोलती है कि आखिर तुम इस तरह से कैसे हो गए। तो यहाँ पे ये बोलता है कि मैं तुम्हें बाद बताऊंगा, लेकिन मैं अभी जिंदा हूँ। तो यहाँ पे लड़की बोलती है ठीक है आपका शुक्रिया, आपने जो है मेरी जान बचाई है। सेटो बोलता है कि क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ। तो लड़की बोलती है कि हाँ पूछो। जिसके बाद सेटो कहता है क्या तुम मेरे लिए यहाँ पे जो है कुछ कपड़े ला सकती हो और यहाँ पे जो है एक मास्क भी ले आना, पैसों को ले लो और यहाँ पे जो पैसे बचेंगे वो जो है तुम रख लेना।
और इन
जिसके बाद ये कहती है ठीक है मैं जरूर आऊंगी और ये जो होती है यहाँ से चली जाती है। फिर यहाँ पे जो लड़की होती है वो एडवेंचर गिल्ड के पास वापस आ जाती है। यहाँ पे एडवेंचर वाली लड़की बोलती है कि तुमने यहाँ पे जो है कितनी देर लगा दी, मैं जो तुम्हारी कितनी चिंता कर रही थी। तभी यहाँ पे जो लड़की होती है ये बोलती कि मुझे तुमसे जो है कुछ पूछना है। जिसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है यहाँ पे मोस्टर से फाइट कर रहा होता है। यहाँ पे ये जो होता है मोस्टर को हरा देता है। तभी हम देखते हैं कि वो लड़की आ जाती है और वो सेटो का नाम पुकारती है। जिसके बाद सेटो यहाँ पे जो है आ जाता है। यहीं पे लड़की बोलती कि जो आपने मुझसे कहा था मैं जो वो सब ले आई हूँ। जिसके बाद सेटो यहाँ पे कपड़ों को उठा के बोलता है ये जो है काफी अच्छे हैं, इनका जो रंग है वो जो है काफी ज्यादा हल्का है और ये जो है मेरे स्किन के कलर से यहाँ पे मैच करता है। तभी यहाँ पे जो लड़की होती है ये बोलती है कि मैं आपके लिए यहाँ पे जो है एक मास्क भी लेके आई हूँ। यहीं पे सेटो बोलता है कि जो ये लड़की है ये जो है कितनी ज्यादा यहाँ पे जो है दयालु है। जिसके बाद हम देखते हैं कि लड़की यहाँ पे मास्क को दिखा देती है। यहाँ पे सेटो जो होता है मास्क को ले लेता है और यहाँ पे जो है पहन लेता है और जिसके बाद सेटो यहाँ पे कहता है कि मास्क तो उतर ही नहीं रहा एकदम से। लड़की बोलती है कि मैं समझ गई कि वो जो स्टॉल है वो मुझे इतनी अजीब क्यों लग रही थी और उसने ये मास्क मुझे जो है काफी ज्यादा सस्ते में क्यों दे दिया था। मुझे लगता है कि ये मास्क जो है यहाँ पे एक कार्ड्स वाला मास्क है, मुझे माफ कर दीजिएगा, मुझे पहले यहाँ पे जो है चेक कर लेना चाहिए था। तो यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कोई बात नहीं, मेरी जो किस्मत है वही खराब है, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। फिर सेटो बोलता है क्या तुम मुझे यहाँ पे विलेज के अंदर ले चलोगी। जिसके बाद हम देखते कि यहाँ पे ये लोग जो होते हैं बग्गी से जा रहे होते हैं और ये दोनों काफी सारी बातें कर रहे होते हैं।
फिर
फाइनली ये लोग यहाँ पे पहुंच जाते हैं। तभी जो सेटो होता है वो बोलता है कि यहाँ पे बहुत सारे बंदे मुझे जानते हैं। तो यहाँ पे जो लड़की होती है बोलती है कोई बात नहीं, हम दूसरे गेट से चलते हैं। फिर ये लोग जो होते हैं यहाँ पे दूसरे गेट पे आ जाते हैं और यहाँ पे ये लोग अंदर चले जाते हैं। तभी यहाँ पे लड़की बोलती कि सेटो तुम ठीक तो हो ना। तब ये देखती कि सेटो एकदम से यहाँ पे जो है गायब हो चुका है और यहीं पे हम देखते कि सेटो ऊपर खड़ा होता है और ये बोलता है कि ये लड़की अच्छी है और ये एक अच्छी एडवेंचर बनेगी और उसके बाद ये चला जाता है।
जिस
इसके बाद हम देखते कि सेटो यहाँ पे जो है घर पे आ जाता है और यहीं पे हम देखते कि वो एक लड़की के पास आता है और ये बोलता है कि तुम उठ जाओ। लड़की जो होती है यहाँ पे उठ जाती है और ये काफी यहाँ पे जो है डर जाती है सेटो को देख के।
तो सेटो बोलता है कि तुम डरो मत और यहाँ पे सारी बातें इसको जो है बता देता है। तो यहाँ पे लड़की बोलती है कि आखिरकार तुम ये क्या बकवास कर रहे हो? अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो मैं जो है इस बात को बिल्कुल नहीं मानती, लेकिन मैंने जो है अपनी आंखों से तुम्हें देखा है, इसलिए मुझे तुम्हारी बात पे विश्वास करना पड़ेगा। पहले ये बताओ, क्या वो ड्रैगन अभी तक जो लेबर्ड है वहीं पे है? तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि नहीं, वो वहाँ पे नहीं है। वैसे तो तुम जिस बात को यहाँ बोल रहे हो ये जो है बिल्कुल इम्पॉसिबल लगता है, लेकिन मैं अपनी आंखों से तुम्हें देख रही हूँ, इसलिए मुझे यहाँ पे जो है भरोसा करना पड़ेगा तुम्हारे ऊपर। तुम्हारे अकॉर्डिंग यहाँ पे ड्रैगन ने जो है तुमको खाया और जिसके बाद तुम अब एक अनडेथ मॉन्स्टर बन चुके हो, है ना? लेकिन अभी भी तुम्हारे पास जो सेटो की मेमोरी है वो जो है अभी तक है। चलो तुम ये बताओ कि आखिरकार तुम्हारा अब क्या प्लान है? तो यहाँ पे सेटो बोलता कि मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी जो एडवेंचर की लाइफ है उसे जो है कंटिन्यू करूँ, लेकिन मैं इस हालत में एडवेंचर गिल्ड के अंदर नहीं जा सकता, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम जाओ एडवेंचर गिल्ड के अंदर और वहाँ से मेरे लिए जो काम है वो लेके आओ और मैं जो उन्हें पूरा करूंगा। तो यहाँ पे जो लड़की होती है ये बोलती है ठीक है, मैं तुम्हारे लिए टास्क ला के दे दूंगी और साथ ही मैं अपनी सर्च में यहाँ पे जो चेक करूंगी कि आखिरकार तुम्हें जो है दोबारा इंसान कैसे बनाया जाए। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते कि यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है सफाई कर रहा होता है। तभी यहाँ पे जो टीना नाम की लड़की होती है वो आ जाती है और ये यहाँ पे कहती है कि तुमने जिन मॉन्स्टर को मारा था वो सही में काफी ज्यादा रेयर मॉन्स्टर थे और यहाँ पे तुम्हें जो है बहुत सारे पैसे भी मिले हैं। तो यहाँ पे सेटो बोलता है ठीक है, अभी के लिए मैं यहाँ पे जा रहा हूँ अपनी तलवार को ठीक करवाने के लिए। जिसके बाद ये जो होता है बाहर निकल जाता है। सभी बंदे यहाँ पे जो है सेटो को देख रहे होते हैं। फिर सेटो यहाँ पे दुकान के अंदर पहुंच जाता है। यहाँ पे लेडी बोलती है कि बताइए मैं आपकी कैसे हेल्प कर सकती हूँ। तो सेटो बोलता है कि मुझे यहाँ पे जो अपनी तलवार को ठीक करवाना है। फिर यहाँ पे जो लेडी होती है ये बोलती है ठीक है, हम आपकी तलवार को यहाँ पे जो है ठीक कर देंगे। जिसके बाद यहाँ पे जो सेटो होता है वो बोलता है ठीक है। लेडी बोलती है कि मेरे पति यहाँ पे जो है इस काम को अच्छे से कर देंगे, लेकिन वो आपसे कभी कभी फोन में बात करेंगे ताकि आप बता सके कि आपको तलवार जो है किस तरह की चाहिए। फिर सेटो यहाँ पे टीना का नंबर दे देता है। ये बोलता है कि अगर आपको कॉल करना हो तो प्लीज इसी नंबर पे कीजिएगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि टीना यहाँ पे जो होती है चेक कर रही होती है कि आखिर उसको जो है कैसे ठीक कर सकते हैं सेटो को। तभी जो टीना होती है वो अपने पास्ट के दिनों को याद कर रही होती है और ये यहाँ पे जो होती है हब कलेक्ट करने जा रही होती है। तभी यहाँ पे दो बंदे आ जाते हैं जिसमें से एक सेटो होता है। यहाँ पे जो बड़ा वाला बंदा होता है ये बोलता है लगता है कि आप जो है यहाँ पे एडवेंचर पे जा रही हैं, अगर आप जा रही हैं तो आप इसे भी जो है ले जाइए, आपको इसको पैसे नहीं देने।
की
असल में ये काफी लो रैंक का एडवेंचरर है, अगर आप इसे अपने साथ ले जाएंगी तो इसको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस मिल जाएगा यहाँ पे। जिसके बाद यहाँ पे टीना मान जाती है। फिर ये लोग जो होते हैं यहाँ पे हब्स को कलेक्ट कर रहे होते हैं।
है।
यहीं पे हम देखते हैं कि जो टीना होती है वो याद कर रही होती है कि मैं बड़ी छोटी उम्र में ही यहाँ पे जो डॉक्टर बन गई थी, लेकिन बंदों को मेरा डॉक्टर बनना ज्यादा पसंद नहीं आया। इसके बाद मैंने जो है वहाँ से जगह को छोड़ दिया और यहाँ पे आ गई। फिर मैंने एडवेंचर गिल्ड में यहाँ पे जो है रजिस्टर किया, यहाँ पे जो है एक लो रैंक के रूप में।
यही
यहीं पे हम देखते हैं कि टीना जो होती है यहाँ पे हब्स को ढूंढ रही होती है। तभी इसको
यहाँ पे कुछ हब्स दिख जाते हैं। यहाँ पे ये सेटो को बुलाती है और ये बोलती है कि इनको उनमें डालो। तभी यहाँ पे जो टीना होती है वो जो होती है हब्स को यहाँ पे जो होती है डालने वाली होती है सेटो के बॉक्स में। और तभी ये देखती है कि यहाँ पे बहुत सारे जो पौधे हैं वो जो है पहले ही सेटो ने कलेक्ट कर रखे हैं। तभी एकदम से यहाँ पे गोबलिंग जो होता है आ जाता है और ये इनके ऊपर हमला करने वाला होता है। लेकिन यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है यहाँ पे बीच में आ जाता है और यहीं पे टीना जो होती है इसके ऊपर अटैक कर देती है और यहाँ पे इसको जो है खत्म कर देती है।
फिर
हम देखते हैं कि सेटो और टीना यहाँ पे बैठे होते हैं। तभी टीना पूछती है कि आखिरकार तुम्हें जो है यहाँ पे पौधों के बारे में इतनी जानकारी कैसे है? तो यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कि असल मेरा सपना है कि मैं एक एडवेंचरर बनूं और यहाँ पे एक बंदे ने मुझे कहा था कि अगर मुझे एडवेंचरर बनना है तो मुझे पौधों के बारे में जानकारी लेनी पड़ेगी, इसलिए मैंने यहाँ पे जो है इनको रीड करना शुरू कर दिया। फिर टीना बोलती है क्या तुम मुझे पौधों के बारे में यहाँ पे सिखा सकते हो? जिसके बाद सीन प्रेजेंट का आता है। यहाँ पे सेटो ने तलवार जो है दे दी है ठीक होने के लिए, जिसके बाद ये जो होता है जा रहा होता है और ये बोलता है कि ब्लैक स्मिथ ने मुझे अपनी तलवार दी है यहाँ पे जो है इस्तेमाल करने के लिए जब तक मेरी तलवार ठीक ना हो जाए। फिर यहीं पे हम देखते कि टीना बोल रही होती है क्या तुम्हें भूख नहीं लगती? तो सेटो बोलते कि नहीं मुझे भूख नहीं लगती बिल्कुल भी। यहाँ पे जो टीना होती है बोलती कि मैंने बुक में जो है बहुत सारी चीजों को पढ़ा, लेकिन यहाँ पे जो तुम्हारा केस हुआ है वो जो है सबसे अलग केस है। मैं तो ये सोच रही हूँ कि तुम अभी जो है यहाँ पे एक गोल बन चुके हो, आखिरकार तुम आगे क्या बनने वाले हो? वैसे तुम कल क्या फिर से यहाँ पे जो लेबर्ट है उसमें जाने वाले हो? तो सेटो बोलता है कि हाँ मैं वहाँ पे जाऊंगा और हाँ मॉन्स्टर को मारूंगा, क्या पता मैं दोबारा से इंसान बन जाऊँ। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते कि यहाँ पे एक बंदा जो होता है सलीम से फाइटिंग कर रहा होता है, लेकिन सलीम उसके ऊपर ही हमला कर रही होती है। तभी यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है आ जाता है और यहाँ पे सलीम को जो है मार देता है कि बार में ही। फिर यहाँ पे जो बंदा होता है ये बोलता है कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, क्या मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी पार्टी को ज्वाइन कर सकता हूँ, क्योंकि मेरी जो फैमिली है वो जो है बहुत ज्यादा कर्जे में है और मुझे जो है यहाँ पे लड़ाई करना नहीं आता सही से, तो प्लीज तुम जो है मेरी हेल्प करो और मेरी जो फैमिली है उसको जो है बचा लो। यहाँ पे सेटो कहता है काफी बंदे इस तरह का बहाना मारते हैं, लेकिन मुझे ये बंदा थोड़ा अच्छा लग रहा है। उसके बाद ये बोलता है ठीक है तुम मुझे ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन तुम्हें मेरा जो सामान है वो जो है उठाना पड़ेगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि सेटो और यहाँ पे ये बंदा जो होता है चले जाते हैं आगे की तरफ, और यहाँ पे जो बंदा होता है वो जो होता है काफी खुश होता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग यहाँ पे जो है जा रहे होते हैं, तभी इनको एक रास्ता दिखाई देता है, जिसके बाद ये लोग उस रास्ते के अंदर जाते हैं और ये वही जगह होती है जहाँ पे सेटो पहले आ चुका है और मारा जा चुका है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे इसको जो है एक और जगह मिलती है इस बंदे को, और यहाँ पे ये लोग जो है इस गैप के अंदर जाते हैं। अंदर जाने के बाद यहाँ पे ये लोग एक रूम के अंदर पहुंच जाते हैं, लेकिन यहाँ पे इनको कुछ भी नहीं मिलता। जिसके बाद ये और आगे जा रहे होते हैं, तभी यहाँ पे एक जो टेलीपोर्टेंट वाला मैजिक होता है वो जो होता है होता है, और यहाँ पे जो बंदा होता है यहाँ पे उसके ऊपर जो है पैर रख देता है और यहाँ पे गायब हो जाता है। फिर सेटो जो होता है उसके पीछे जाता है और यहाँ पे देखता है कि सेटो जो बंदा है वो जो है यहाँ पे बेहोश हुआ पड़ा है। तभी यहाँ पे जो सेटो होता है वो देखता है कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा Skeleton मॉन्स्टर जो है आ चुका है और यहाँ पे हम देखते हैं कि इन दोनों की फाइटिंग जो है स्टार्ट हो जाती है।
यहीं पे जो सेटो होता है, वो जो होता है यहाँ पे Skeleton मॉन्स्टर के ऊपर हमला करने के लिए तैयार होता है और यहीं पे जो Skeleton मॉन्स्टर होता है, वो भी जो होता है सेटो के ऊपर हमला करने वाला होता है। सेटो यहाँ पे अपने मैजिक की हेल्प से इसके ऊपर हमला करता है, लेकिन Skeleton मॉन्स्टर को कुछ भी नहीं होता और ये भी जो होता है इसके ऊपर हमला करता है। यहीं पे जो सेटो होता है, वो जो होता है दोबारा इसके ऊपर जो है हमला करता है मॉन्स्टर के ऊपर और सेटो सीधे उसके पैर पे हमला कर देता है। यहाँ पे मॉन्स्टर नीचे गिर जाता है और सेटो उसके ऊपर जो है हमला कर देता है और यहाँ मॉन्स्टर को मार देता है। यहीं पे जो सेटो होता है, वो जो होता है इस बंदे को ठीक कर रहा होता है। यहाँ पे बंदा बोलता है कि ये Skeleton मॉन्स्टर कितना बड़ा था, जिसके बाद यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि तुम्हारा शुक्रिया, तुमने मेरी जान बचा ली है। जिसके बाद जो सेटो होता है वो जो होता है यहाँ पे एक बहुत बड़ा क्रिस्टल जो होता है इस बंदे को देता है। यहाँ पे जो बंदा होता है वो काफी शौक में आता है और ये बोलता है कि आखिरकार तुम मुझे इतना बड़ा क्रिस्टल क्यों दे रहे हो। सेटो बोलता है कि तुम इसे बेच के अपना कर्जा छुड़ा लेना और जो होटल है उसे जो है चालू कर लेना दोबारा से। जिसके बाद यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि तुम्हें भी मुझसे कुछ चाहिए होगा, तभी तुम यहाँ पे इतना बड़ा मॉन्स्टर का जो क्रिस्टल है वो जो मुझे दे रहे हो। यहीं पे सेटो बोलता है कि मैं बदले में आके तुम्हारे पास कभी भी जो खाना खाऊंगा तुम्हारे रेस्टोरेंट में, बस मुझे इतना ही चाहिए। फिर यहाँ पे जो बंदा होता है ये बोलता है ठीक है, तुम आके कभी मेरे घर पे जो है खाना खा सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। जिसके बाद और सेटो बोलता है कि मुझे एक और फेवर चाहिए और ये अपने हाथ को दिखाता है और ये बोलता है कि मुझे काफी ज्यादा चोट लग चुकी है, इसलिए मैं गिल में नहीं जा सकता, तो तुम यहाँ पे गिल में जाना और मेरे लिए जो गिल के जो क्विज होते हैं वो जो है लाके मुझे दे देना। जिसके बाद ये बंदा बोलता है ठीक है। यहीं पे जो बंदा होता है वो जो होता है बेचारा काफी ज्यादा रोने लग जाता है और ये बोलता है कि तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने मेरी फैमिली को यहाँ पे जो है बचा लिया है। जिसके बाद ये दोनों मिलके यहाँ से जो होते हैं बाहर जा रहे होते हैं और फिर हम देखते हैं कि नेक्स्ट सीन में यहाँ पे जो बंदा होता है वो जो होता है पहुंच जाता है अपने रेस्टोरेंट के पास और यहाँ पे ये अपनी बीबी को जो है बाहर बुलाता है रेस्टोरेंट से और इसकी बीबी जो है बाहर आ जाती है और ये बोलती है कि आखिरकार तुम जो ठीक हो, मुझे लगा कहीं तुम्हें कुछ हो ना जाए। तो ये बंदा बोलता है कि तुम टेंशन मत लो, मुझे छोटी मोटी चोट लगी थी लेकिन इन्होंने जो है मुझे हील कर दिया है और साथ ही ये देखो मुझे क्या मिला, मुझे जो है इतना बड़ा क्रिस्टल मिला है। अब हम लोग यहाँ पे जो है अपनी गरीबी को दूर कर सकते हैं और मेरा जो कर्जा है उसे भी जो है ठीक कर सकते हैं। मुझे ये क्रिस्टल यहाँ पे जो है इस बंदे ने दिया है और यहाँ पे ये जो है कभी भी हमारे रेस्टोरेंट में आए तुम जो है इसे खाना दे देना यहाँ पे और प्लीज तुम जो है इससे पैसे मत लेना। जिसके बाद यहाँ पे लेडी बोलते कि ठीक है मैं इससे कभी पैसे नहीं लूंगी। फिर ये दोनों मिलके यहाँ पे सेटो का जो होते हैं शुक्रिया अदा करते हैं। जिसके बाद सेटो जा रहा होता है तभी यहाँ पे जो बंदा होता है ये बोलता है कि वैसे जेंटलमैन आपका नाम क्या है, प्लीज आप हमें अपना जो नाम है वो जो है बता दीजिए। सेटो जो होता है ये बोलता है कि मैं अपना नाम तुम्हें बता दूंगा लेकिन तुम्हें जो है यहाँ पे मेरा नाम किसी और को नहीं बताना है। फिर यहाँ पे बंदे बोलते हैं ठीक है हम इस बात को राज रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। यहीं पे सेटो जा रहा होता है लेकिन इसको सभी चीजें काफी अजीब सी दिखाई दे रही होती हैं। सेटो बोलता है कि आखिरकार ये सब क्या हो रहा है, मुझे इतनी चीजें अजीब दिखाई क्यों दे रही हैं। यहीं पे सेटो टीना के पास पहुंच जाता है। यहाँ पे टीना जो होती है रिसर्च कर रही होती है तभी जो सेटो होता है वो जो होता है टीना के पास आ जाता है और यहाँ पे इसको जो है देखने लग जाता है और साथ ही इससे जो है यहाँ पे गले मिलता है। यहाँ पे जो टीना होती है बोलती है, आखिर तुम्हें हुआ क्या है? जिसके बाद सेटो जो होता है एक बड़ा सा मुँह खोलता है और यहाँ पे टीना को काट लेता है और उसका जो खून होता है वो पीने लग जाता है। अब यहाँ पे टीना के पास कोई और चारा नहीं होता और ये जो होती है इसको दूर भगाने के लिए यहाँ पे जो मैजिक होता है उसका जो इस्तेमाल कर रही होती है। फिर यहाँ पे सेटो जो होता है काफ़ी जगह दूर गिरता है यहाँ पे इसके मैजिक के इस्तेमाल से और यहाँ पे ये बेहोश हो जाता है, जिसके बाद नेक्स्ट सीन में यहाँ पे सेटो जो होता है दोबारा होश में आ जाता है। फिर यहाँ पे टीना बोलती कि तुम सेटो ही हो ना? तो यहाँ सेटो बोलता है कि हाँ मैं सेटो ही हूँ, तुम जो हो डरो मत मुझसे। पता नहीं क्या हुआ था एकदम से मैंने अपना जो कंट्रोल है वो जो है खो दिया था, लेकिन अब मुझे अपने आप पे कंट्रोल आ गया दोबारा। फिर यहाँ पे टीना बोलते कि तुम मुझे ये बताओ कि जो लेबर सिटी है वहाँ पे जो है क्या हुआ था? तो यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कि मैं वहाँ पे एक बंदे से मिला और मैंने जो एक मोस्टर से फाइटिंग की, बस यही हुआ था। और जब मैं वापस आ रहा था तो एकदम से मैंने जो अपना आपा है वो जो है खो दिया था और मुझे चीज़ें जो है काफ़ी अजीब से दिखाई दे रही थी। और यहाँ पे मुझे जो है एकदम से मीट खाने का जो है मन होने लगा था, जिसके बाद मैंने जो है वो सब कर दिया क्योंकि मेरा दिमाग जो है आउट ऑफ़ कंट्रोल हो गया था। टीना बोलते कि मुझे लगा ही था क्योंकि यहाँ पे जो गोबल्स होते हैं वो जो होते हैं यहाँ पे मीट खाते हैं, इसलिए तुम्हारा दिमाग आउट ऑफ़ कंट्रोल हो गया था। गोबल को यहाँ पे जो इंसान का मीट होता है उसे खाना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। लेकिन अब मुझे तुम ये बताओ, क्या तुम अभी ठीक हो? तो यहाँ सेटो बोलते हैं कि हाँ मैं जो हूँ अभी ठीक हूँ। तो टीना बोलते ठीक है तुम जाओ और यहाँ पे जो रेस्ट करो। जिसके बाद सेटो बोलते कि तुम रुक जाओ, मैं जो हूँ तुम्हारा जो शोल्डर है उसे जो है हील कर देता हूँ। फिर हम देखते कि यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है टीना का जो सोल्जर होता है उसे जो है यहाँ पे हील करने लग जाता है। फिर सेटो यहाँ पूछता है कि टीना अब तुम्हें कहीं दर्द तो नहीं हो रहा? तो टीना बोलती कि नहीं मुझे दर्द नहीं हो रहा है। तभी यहाँ पे सेटो जो होता है शीशे में देखता है और ये बोलता है कि अब मैं थोड़ा बहुत इंसान की तरह लग रहा हूँ और यहाँ पे ये जो है अपने मार्क्स को कंट्रोल कर सकता है। मेरा मतलब है कि ये जहाँ से चाहे वहाँ से अपने मार्क्स को जो है हटा सकता है थोड़ा सा और यहाँ पे जो है अपने आप को ठीक कर सकता है, लेकिन ये पूरी तरह से मास्क को नहीं हटा सकता। जिसके बाद हम नेक्स्ट डे का सीन देखते हैं। यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है सुबह सुबह उठ के यहाँ पे जो होता है ब्रश ठीक कर रहा होता है। यहीं पे सेटो बोलता है कि मैं इस तलवार के साथ लबर सिटी में दोबारा नहीं जा सकता हूँ। जिसके बाद सेटो दोबारा उस उस बंदे के पास आ जाता है और यहाँ पे ये बंदा बोल रहा होता है कि आखिरकार तुम करते क्या हो यहाँ पे? तो सेटो यहाँ पे सारी बातें इसको जो है बता देता है। फिर यहाँ पे ये बंदा बोलता है ठीक है। जिसके बाद सेटो यहाँ पे कह रहा होता है कि पता नहीं उसको जो है कैसे पता चल गया कि मैं ही जो हूँ सेटो हूँ। यहीं पे हम देखते कि टीना दवाई बना रही होती है और ये जो होती है यहाँ पे दवाई को बना लेती है और ये बोलती है कि तुम इसे जो है पी लो। यहाँ पे ये जैसे इसको पीता है तो यहाँ पे टीना बोलती है, क्या तुम ठीक हो? तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे जो काफ़ी अजीब सा फील कर रहा हूँ, इसका जो टेस्ट है वो जो है काफ़ी बेकार लग रहा है। यहाँ पे टीना बोलती कि तुम पहले बंदे होगे जो यहाँ पे जो जहर है उसका जो है टेस्ट बता रहे हो। यहीं पे टीना बोलती कि ठीक है तुम जाओ और यहाँ पे जो है सो जाओ। सेटो बोलता है ठीक है मैं जा रहा हूँ सोने के लिए। फिर यहाँ पे जो टीना होती है बोलती है वैसे तुम्हें यहाँ पे जो खून की तलब दोबारा हो रही है क्या? सेटो बोलता है कि हाँ मुझे तलब हो रही है। जिसके बाद यहाँ पे जो टीना होती है वो जो होती है इसको एक बोतल देती है। यहाँ सेटो बोलता है इसके अंदर से इंसान की जो खून की खुशबू है वो जो है आ रही है। जिसके बाद यहाँ पे टीना बोलती है कि हाँ इसके अंदर मेरा जो है खून मिला हुआ है और तुम इसे जो है पी सकते हो जो तुम्हें तलब लगे। फिर जो सेटो होता है वो जो होता है यहाँ पे बोतल को ले लेता है और ये जो होता है यहाँ पे सूंघ रहा होता है और एकदम से इसकी जो आँखें होती है वो लाल सी हो जाती है। जिसके बाद ये जो होता है एक बूंद को निकालता है और यहाँ पे चाट लेता है। तो यहाँ पे टीना बोलती है क्या तुम्हारे लिए एक बूंद खून काफी होगा। तो सेटो बोलता है कि हाँ मुझे एक बूंद खून से यहाँ पे जो है काफी आराम मिलता है, अब मैं जा रहा हूँ यहाँ पे जो है सोने के लिए। फिर यहाँ पे टीना बोलती है कि पहले तुम ये बताओ क्या तुम कल दोबारा से यहाँ पे जो लेबर सिटी है उसके अंदर जाने वाले हो? तो सेटो बोलता है कि हाँ मैं जाने वाला हूँ। फिर यहाँ पे टीना बोलती है कि अगर इस तरह से मैं यहाँ पे एडवेंचर गिल्ड के अंदर से जो रिक्वेस्ट है वो लाती रही तो यहाँ पे वो लोग जो है मेरा लेवल बढ़ा देंगे, तुम्हारा लेवल नहीं बढ़ाएंगे। फिर सेटो बोलता है कि तुम ही बताओ कि मैं क्या करूँ, अगर मैं इस तरह से जाऊंगा तो यहाँ पे वो लोग जो है मुझे पकड़ लेंगे और उन लोगों को पता चल जाएगा कि मैं जो हूँ सेटो हूँ। यहाँ पे टीना बोलती कि वैसे तुम बात तो बिल्कुल ठीक कह रहे हो। जिसके बाद यहाँ पे टीना बोलती क्यों ना तुम यहाँ पे किसी और नाम से दोबारा जो है फॉर्म को भर दो। यहाँ सेटो बोलता है ठीक है। जिसके बाद सेटो जो होता है यहाँ पे आ जाता है एडवेंचर गिल्ड के अंदर और ये बोलता है कि यहाँ पे आए हुए काफी ज्यादा टाइम हो गया है। जिसके बाद ये जो होता है जाता है यहाँ पे जो है गिल वाली लड़की के पास और ये बोलता है कि मुझे जो है एक एडवेंचर बनना है। जिसके बाद गिल वाली लड़की बोलती कि ठीक है तुम इस फॉर्म को भर दो यहाँ पे। तो यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है फॉर्म को यहाँ पे जो है भरना शुरू कर देता है। सेटो बोलता है कि मैंने बहुत साल पहले यहाँ पे जो है इस फॉर्म को भरा था, अब मुझे भरते हुए काफी जो है यहाँ पे हैरानी सी हो रही है, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैंने यहाँ पे चीजों को जो है दोबारा स्टार्ट किया है। जिसके बाद सेटो यहाँ पे जो है रे नाम से रजिस्टर करवा लेता है और यहाँ पे लड़की बोलती है कि ये जो है आपका यहाँ पे जो है कार्ड है, आप हमारे यहाँ पे जो आयरन एडवेंचर है उसके नाम पे जो है रजिस्टर हो चुके हैं। जिसके बाद सेटो जो होता है यहाँ पे आ जाता है डंजन के अंदर और यहाँ पे मॉन्स्टर को ढूंढने लग जाता है। तभी हम देखते हैं कि सेटो को यहाँ पे बहुत सारे बंदे जो है दिखाई देते हैं, वो भी जो होता है यहाँ पे शिकार करने आए होते हैं। जिसके बाद सेटो जो होता है यहाँ पे अंदर जा रहा होता है और ये वहीं पे पहुंच जाता है जहाँ पे ये पिछली बार गया था। और जैसे ही सेटो यहाँ पे रूम के अंदर पहुंचता है इसको एक और यहाँ पे जो एक मैजिक सर्कल दिखाई देता है, जिसके बाद सेटो वहाँ पे जाता है और दोबारा से जो है उस पर चढ़ जाता है और यहाँ पे किसी और रूम में जो है टेलीपोर्ट हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है पहुंच जाता है एक रूम के अंदर और ये बोलता है ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे कोई रहता है और तभी इसको एक Skeleton मॉन्स्टर दिखाई देता है जो यहाँ पे आराम कर रहा है। फिर सेटो बोलता है कि वैसे दिखने में ये अंधत नहीं लग रहा। जिसके बाद हम देखते हैं कि सेटो यहाँ पे जो है आगे जा रहा होता है, तभी यहाँ पे एक लड़की आ जाती है और ये बोलती है कि आखिरकार तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। यहीं पे जो लड़की होती है वो सेटो के ऊपर हमला कर देती है। यहाँ पे सेटो जो होता है इसके हमले से काफी ज्यादा जाके दूर गिरता है और यहाँ पे जो उसका कपड़ा होता है वो भी जो होता है हट जाता है। फिर यहाँ पे सेटो बोलता है कि तुम मुझे मारो मत, मैं जो हूँ एक इंसान हूँ। जिसके बाद लड़की बोलती है कि मुझे माफ करना, मुझे लगा कि तुम एक मॉन्स्टर हो इसलिए मैंने तुम्हारे ऊपर हमला कर दिया, मैंने जो है तुम्हारे कपड़े यहाँ पे जो है तबाह कर दिए हैं, इसलिए तुम मेरे जो कपड़े हैं उनको जो है ले सकते हो और तुम इसे पहन सकते हो आराम से। फिर यहाँ पे सेटो जो होता है कपड़े को ले लेता है और यहाँ पे लड़की बोलती है कि जब भी तुम चाहो तुम जो यहाँ पे आ सकते हो, वो भी जो है इस मैप की हेल्प से, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पे तुम्हारे अलावा कोई और इस मैप को नहीं देख सकता है। जिसके बाद सेटो मैप को ले लेता है यहाँ पे। फिर यहाँ पे जो लड़की होती है वो जो होती है एक मैजिक का इस्तेमाल करती है और सेटो को यहाँ पे जो है बाहर भेज देती है, वो भी जो है इस डंजन से बाहर। फिर सेटो जो होता है डंजन से बाहर आ जाता है और ये पहुंच जाता है टीना के पास और ये बोलती है कि आखिरकार तुम्हारे साथ हो क्या रहा है, जब से तुम उस डंजन में गए हो तुम जो है यहाँ पे काफी अजीब हो गए हो, पहले तो तुम्हें जो है यहाँ पे ड्रैगन ने खा लिया और यहाँ पे अब ये लड़की, आखिरकार ये सब क्या हो रहा है। जिसके बाद सेटो यहाँ पे जो होता है मैप को खोल के देखता है और ये देखता है कि यहाँ पे जो मैप है वो जो है उसी डंजन का है। यहाँ पे सेटो बोलता है कि ठीक है अब मैं उस डंजन में दोबारा जाऊंगा यहाँ पे। फिर यहाँ पे सेटो जो होता है उस डंजन में दोबारा जो है आ जाता है और ये दोबारा से उसी रूम में जा रहा होता है। तभी यहाँ पे एक Skeleton मॉन्स्टर आता है। सेटो जो होता है उस मॉन्स्टर को यहाँ पे मार देता है और यहाँ पे जो स्टोन होता है उसे जो है ले लेता है। जिसके बाद जो सेटो होता है वो जो होता है आगे जा रहा होता है और यहाँ पहुँच जाता है एक जो है गेट के बाहर और ये बोलता है कि ये जो गेट है ये जो इस मैप के अंदर भी नहीं है। अब यह सेटो सोच रहा होता है कि आखिरकार क्या होगा इस डंजन के अंदर। तभी यहाँ पे सीन चेंज हो जाता है। यहीं पे जो सेटो होता है उसने जो है टास्क को यहाँ पे कंप्लीट कर दिया होता है और ये यहाँ पे जो है मीट को दे रहा होता है। यहीं पे जो रजिस्टर वाली लड़की होती है ये बोलती है कि तुमने काफ़ी ज़्यादा अच्छा टास्क किया है, इसलिए मैं सोच रही थी कि तुम यहाँ पे जो ब्राउन रैंक एग्जाम है वो जो है क्यों नहीं दे देते, क्योंकि मुझे पता है कि तुम काफ़ी अच्छा करोगे। यहाँ पे सेटो बोलता है लेकिन ये कुछ ज़्यादा जल्दी नहीं हो जाएगा। तो यहाँ पे लड़की बोलते कि हाँ मुझे पता है कि ये जल्दी हो जाएगा, लेकिन तुम औरों से बहुत ज़्यादा अच्छे हो, इसलिए मुझे लगता है कि तुम्हें ब्राउन रैंक का जो एग्ज़ाम है वो देना चाहिए, जिससे तुम्हारा प्रमोशन हो जाएगा और तुम आयरन रैंक से यहाँ पे ब्राउन रैंक तक पहुँच जाओगे।
इसलिए
तभी गिल में बाकी बंदे सेटो को देख रहे होते हैं और ये बोलते हैं कि आज से पहले हमने तो इसे कभी देखा नहीं है। तभी दूसरा बंदा बोलता है कि ये नया बंदा है और ये जो है अभी आयरन रैंक पे है। फिर यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है ठीक है मैं एग्जाम देने के लिए यहाँ पे जो हूँ तैयार हूँ। फिर लड़की बोलती है ठीक है ये तो काफी अच्छी बात है, मुझे पता है कि तुम उस एग्जाम को पास कर लोगे और तुम एक ब्राउन रैंक के एडवेंचर जो है बन जाओगे, वो भी जो है बहुत जल्दी। फिर जो सेटो होता है वो जो होता है घर पे आ जाता है और ये सारी बातों को यहाँ पे टीना को बता देता है। तो यहाँ पे टीना बोलती है कि अच्छा अब जो है तुम एग्जाम देने वाले हो। तो सेटो बोलते है कि हाँ मैं एग्जाम देने वाला हूँ। तो यहाँ टीना बोलती है ये तो काफी ज्यादा अच्छी बात है, अब तुम जल्दी से यहाँ पे जो ब्राउन रैंक है वहाँ जो है पहुँच जाओगे और तुम उसके बाद मिथ्री रैंक पे ही पहुँच सकते हो।
तो
टीना बोलती कि वैसे तुमने गिल में कौन से नाम से रजिस्टर किया है? तो यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कि मैंने राइटो विलियम के नाम से रजिस्टर किया है। तभी यहाँ पे जो टीना होती है बोलती है कि आखिरकार तुमने मेरा जो फैमिली नेम है वो जो है क्यों यूज़ किया है। तो सेटो बोलता है कि मैंने तुम्हारा फैमिली नेम इसलिए इस्तेमाल किया है क्योंकि मैं तुम्हारी जगह पे रहता हूँ और सभी लोगों को यहाँ पे जो है गलत लग जाएगा कि आखिरकार एक बंदा तुम्हारे घर पे क्यों रहता है, इसलिए मैंने तुम्हारा नाम यूज़ किया था कि उनको लगे कि मैं तुम्हारा जो रिलेटिव हूँ कोई। यहाँ पे टीना बोलती कि वैसे तुम मेरी बहुत ज़्यादा चिंता करते हो, यहाँ पे वैसे बंदे क्या सोचते हैं मुझे जो है उससे कोई परवाह नहीं है क्योंकि मैं एक जो यहाँ पे बेकार साइंटिस्ट हूँ, इसलिए मुझे कोई परवाह नहीं है। यहाँ सेटो बोलते कि नहीं ये जो है गलत बात है, तुम जो है बिल्कुल भी यहाँ पे जो है बेकार साइंटिस्ट नहीं हो, तुमने जो है मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की है, अगर तुम नहीं होती तो शायद से मैं यहाँ पे इंसान नहीं बन पाता। यहाँ पे टीना बोलती कि मैंने कुछ भी नहीं किया, तुमने मेरी उल्टा बहुत ज़्यादा हेल्प की है, तुमने मेरे लिए यहाँ पे जो है सफाई की और यहाँ पे जो खाना है वो भी जो है बनाया, पता नहीं मैं तुम्हारे एहसानों का बदला कभी चुका पाऊंगी कि नहीं चुका पाऊंगी, मुझे लगता है कि मैं इस ज़िंदगी में इसका जो है बदला नहीं चुका पाऊंगी। तभी सेटो बोलते कि नहीं तुमने जो है मेरे लिए बहुत कुछ किया है, तुम्हारी वजह से मैं आज इंसान बन पा रहा हूँ, वरना मैं एक राक्षस बन गया था। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते कि सेटो यहाँ पे जो है गिल के अंदर आ जाता है और सभी लोग यहाँ पे जो है आ चुके होते हैं एग्ज़ाम देने के लिए। यहीं पे जो एग्जामिनर होता है ये बोलते हैं कि आज तुम लोगों का यहाँ पे जो है एग्ज़ाम होने वाला है और जो तुम्हारा एग्ज़ाम है वो जो है दो पार्ट में रहने वाला है। पहले पार्ट में तुम्हारा रिटर्न एग्ज़ाम होगा और दूसरे पार्ट में तुम्हारा प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा। लेकिन उससे पहले तुम लोगों का यहाँ पे जो है रिटर्न एग्ज़ाम होगा। अगर तुम लोग रिटर्न एग्ज़ाम में अच्छा कर पाते हो तो ही तुम यहाँ पे प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में जो है पार्ट ले पाओगे। जो भी कैंडिडेट यहाँ पे रिटर्न एग्ज़ाम को पूरा नहीं कर पाएगा वो जो है प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में नहीं बैठ पाएगा। चलो ठीक है, तुम्हारा जो एग्ज़ाम है वो जो है हम लोग स्टार्ट करते हैं, जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे ये लोग जो होते हैं जा रहे होते हैं एग्ज़ाम के अंदर, यानी कि जो एग्ज़ाम हॉल होता है उसके अंदर, और फिर ये लोग एग्ज़ाम हॉल के अंदर आ जाते हैं और यहाँ पे बैठ के पेपर लिख रहे होते हैं। तभी यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कि जो एग्ज़ाम के क्वेश्चन है वो जो है काफ़ी आसान है। मुझे लगता है कि मुझे ऐसा इसलिए लग रहा है क्योंकि मैं पहले भी इस एग्ज़ाम को दे चुका हूँ, जिसके बाद ये क्वेश्चन के आंसर को लिख रहा होता है और यहाँ पे बाकी बंदे भी जो होते हैं आंसर को लिख रहे होते हैं, लेकिन ये लोग काफ़ी नर्वस होते हैं। यहीं पे पेपर जो है खत्म हो जाता है और बहुत सारे बंदे इसमें जो है फेल हो जाते हैं। तभी यहाँ पे जो एडवेंचर गिल की लड़की होती है वो आती है सेटो के पास और ये बोलती कि आपने एग्ज़ाम को जो है पास कर लिया है और मैं जो हूँ बहुत खुश हूँ कि आपने यहाँ पे जो एग्ज़ाम है उसको जो है पास कर लिया है। अब आपका यहाँ पे जो है प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के लिए आपको जो है टीम बनानी पड़ेगी।
तो यहाँ पे जो शीला होती है वो जो होती है यहाँ पे दो बंदों से इसको जो है मिलवाती है, जिसमें से जो लड़की होती है उसका नाम यहाँ पे लायरा होता है और लड़के का नाम रीजा होता है। जिसके बाद यहाँ पे जो रेजा होता है ये बोलता है कि मैं एक सोर्ड मास्टर हूँ और यहाँ पे लायरा बोलती है कि मैं एक हीलर हूँ। यहीं पे मैनेजर बोलता है कि तुम सबको लेबर सिटी के अंदर जाना है और ये मैप तुम्हारी हेल्प करेगा। इस मैप के अंदर जो निशान बना है तुम्हें जो है वहाँ पे जाना है। सभी बंदे यहाँ पे तैयार होते हैं, जिसके बाद सभी बंदे यहाँ पे जो है लेबर सिटी के पास पहुँच जाते हैं। तभी यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कि तुम सभी अभी जो है रुक जाओ, मुझे लगता है कि हमें मैप जो है बाय करना चाहिए। तभी लायरा बोलते है लेकिन हमें तो मैप दिया गया है ना। तो सेटो बोलते कि ये मैप पंद्रह साल पुराना है, देखो तुम यहाँ पे। जिसके बाद सेटो यहाँ पे नया मैप ले लेता है और जिसके बाद ये लोग मैप को चेक करते हैं और यहाँ पे रेजा बोलता है कि तुम सही कह रहे थे, इस मैप में और यहाँ पे इस नए मैप में बहुत ज्यादा ही डिफरेंस है। सेटो बोलता है गिल जानबूझ के हमें जो है पुराना मैप देता है ताकि हम लोग यहाँ पे जो है कंफ्यूज हो जाएं और जगह को जो है यहाँ पे ना ढूंढ पाए जल्दी। तभी जो दुकानदार होता है ये बोलता है कि बच्चों अगर तुम्हें यहाँ पे इस टेस्ट को पास करना है तो इस बंदे की बात को सुनते रहना। जिसके बाद ये लोग डंजन के अंदर आ जाते हैं। यहाँ पे ये लोग देखते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे जो मॉन्स्टर हैं वो इनके सामने खड़े हैं और ये लोग जो होते हैं इनको मारना शुरू कर देते हैं। यहीं पे जो मॉन्स्टर होते हैं वो भी जो होते हैं इनके ऊपर हमला शुरू कर रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पे जो रेजा होता है वो सभी मॉन्स्टर को मार रहा होता है और यहीं पे सेटो भी इनकी हेल्प कर रहा होता है। तभी एक बंदा यहाँ पे जो है इसकी तलवार को पकड़ लेता है रेजा की, लेकिन यहाँ पे रेजा जो होता है उसको किसी तरह मार देता है। जिसके बाद ये लोग जो होते हैं यहाँ पे अंदर जा रहे होते हैं। तभी यहाँ पे रेजा बोलता है लेकिन आखिरकार इतने सारे कैनाइट हमारे ऊपर हमला क्यों कर रहे थे। यहीं पे जो सेटो होता है वो जो होता है आगे की तरफ जा रहा होता है
और ये जाता है और यहाँ पे इसको एक जो है पुड़िया मिलती है, जिसके बाद ये पुड़िया जो होता है रेजा को दिखाता है और रेजा बोलता है इसके अंदर से काफी अजीब स्मेल आ रही है, मुझे लगता है कि इसकी वजह से ही यहाँ पे जो मॉन्स्टर है वो जो है हमारे ऊपर हमला कर रहे थे। तो सेटो बोलता है कि हाँ यहाँ पे जो गिल है वो जो है हमें टेस्ट कर रहा है। तभी ये लोग देखते कि यहाँ पे कुछ बंदे और आ जाते हैं और यहाँ पे ये लोग हमला कर देते हैं इनके ऊपर। यहाँ पे सेटो इन बंदों से जो होता है लड़ रहा होता है। यहाँ पे जो रेजा होता है वो भी जो होता है इन बंदों को यहाँ पे जो है मार रहा होता है और जिसके बाद ये सभी बंदों को यहाँ पे मार देते हैं और यहाँ पे जो है इनको बांध देते हैं। यहाँ रेजा बोलता है कि आखिरकार ये बंदे कौन है, तो सेटो बोलता है कि ये लोग गिल के बंदे हैं और ये भी हमें टेस्ट करने के लिए आए हुए हैं। जिसके बाद ये लोग आगे की तरफ जा रहे होते हैं। तभी यहाँ पे कुछ बंदे और आ जाते हैं और उन बंदों में से एक बंदा बोल रहा होता है कि उस मार्क्समैन को हमारे बारे में पहले सब कुछ पता था, वो जो है काफी अजीब लग रहा है। जिसके बाद सीन चेंज होता है, हम देखते हैं कि शीला यहाँ पे जो है आई होती है वो जो है मैनेजर के पास। मैनेजर बोलते हैं कि मैंने यहाँ पे तुम्हें मार्क्समैन के बारे में बात करने के लिए बुलाया हुआ है। जिसके बाद ये बोलती है ठीक है बताइए क्या हुआ। तो यहाँ मैनेजर बोलते हैं कि हम उस बंदे के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि अगर तुम्हें कुछ पता चले तो तुम मुझे बताना। तो यहाँ पे शीला कहती है ठीक है अगर मुझे कुछ पता चलेगा तो मैं जो हूँ जरूर बताऊंगी। जिसके बाद हम देखते हैं ये लोग डंजन के अंदर आ जाते हैं और भी, और यहाँ पे इनका जो होता है मेन गेट सामने होता है और इसके अंदर ही जो असली बॉस होता है वो होता है। तभी यहाँ पे हम देखते हैं कि कुछ बंदे और भी आ जाते हैं और ये बोलते हैं कि आखिरकार तुम लोग यहाँ पे कैसे पहुंच गए। जिसके बाद ये जो बंदा होता है ये यहाँ पे लायरा को देख के बोलता है लगता है कि तुम गलती से इस टीम में आ गई हो, अगर तुम चाहो तो तुम हमारी टीम में आ सकती हो क्योंकि तुम बहुत ज्यादा क्यूट हो। तभी यहाँ पे जो रेजा होता है वो जो होता है बीच में आ जाता है और ये बोलता है कि तुम दूर हट जाओ। तभी यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि बच्चे तुम मुझसे अलग हटो। तभी हम देखते हैं कि सेटो यहाँ पे आ जाता है और ये बोलता है कि तुम इनके बीच में मत आओ। जिसके बाद ये बंदा काफी डर जाता है। सेटो बोलता है कि अगर तुम्हें यहाँ पे पहले जाना है तो तुम जा सकते हो। जिसके बाद ये बंदा बोलता है ठीक है मैं पहले जाऊंगा और तुम लोग सही में बेवकूफ हो, अगर मैं पहले गया तो मैं जो यहाँ पे जीत जाऊंगा। जिसके बाद रेजा बोलते हैं कि आखिरकार आप इसे पहले क्यों भेज रहे हो। तो यहाँ पे ये बंदे बोलते हैं लगता है कि ये तुम्हारा बंदा पागल हो गया है और ये लोग अंदर चले जाते हैं। यहाँ पे रेजा बोलता है कि आखिरकार आपने जो है इनको पहले क्यों भेजा। तो यहाँ सेटो बोलता है कि तुम टेंशन मत लो, असल में मैंने इनको पहले इसलिए भेजा था कि हम लोग जो मॉन्स्टर है उसका जो फाइटिंग करने का तरीका है उसको जो है सीख लें। यहाँ लायरा कहते हैं कि मुझे मिस्टर सेटो पे पूरा भरोसा है, इनका प्लान काम करेगा। तभी हम देखते हैं कि अंदर से चीखने की आवाज आ रही होती है। जिसके बाद वो बंदे यहाँ पे जो है बाहर आ जाते हैं और ये बंदे बहुत बुरी तरह से घायल होते हैं। जिसके बाद सेटो बोलता है कि अब हम लोग अंदर जा सकते हैं। यहाँ पे रेजा बोलता है कि ठीक है मैं भी जो हूँ अंदर जाऊंगा और मैं एक एडवेंचर बनूंगा और ये लोग अंदर आ जाते हैं। जैसे ही अंदर ये पहुंचते हैं ये देखते हैं कि इनके आगे एक बहुत बड़ा जो स्लिम मॉन्स्टर है वो जो है खड़ा है। यहाँ पे रेजा बोलता है कि हमें इसका जो कोर है उसे जो है तोड़ना पड़ेगा पहले। फिर यहाँ पे जो रेजा होता है वो जो होता है डायरेक्ट हमला कर देता है स्लिम मॉन्स्टर के ऊपर और यहाँ स्लिम मॉन्स्टर रेजा के ऊपर हमला कर देता है। तभी यहाँ पे लायरा बोलते है कि प्लीज आप जो है जाके उसकी हेल्प कीजिए सेटो। यहीं पे हम देखते हैं कि जो सेटो होता है वो जो होता है चला जाता है यहाँ पे हेल्प करने के लिए रेजा की और ये स्लिम मॉन्स्टर से फाइटिंग कर रहा होता है। तभी यहाँ पे लायरा बोलते कि सेटो आप जो है दूर हट जाइए। और जिसके बाद ये जो होती है यहाँ पे मैजिक का इस्तेमाल करती है, फायर मैजिक का, और यहाँ पे स्लिम को जला देती है। सैटो बोलता है कि इससे पहले ये दोबारा खड़ा होए, तुम इसके कोर को तबाह कर दो। तो यहाँ पे रेजा वैसा ही करता है और ये इसके कोर को तबाह कर देता है। जिसके बाद सैटो बोलता है कि तुम लोग इसका जो स्लाइम है उसे जो इकट्ठा कर लो, तुम्हें जो इससे काफी अच्छे पैसे मिल सकते हैं। जिसके बाद सैटो और बाकी बंदे यहाँ पे स्लिम को इकट्ठा करने लग जाते हैं, वो भी जो है बोतलों के अंदर। तभी एक बंदा इनके आगे से भागता है और वो अंदर चला जाता है। यहीं पे ये लोग कहते हैं वो बंदा तो हमसे पहले भाग गया।
कि हैं।
जिसके बाद हम देखते हैं कि उस बंदे के ऊपर यहाँ पे जो है स्प्रे गिरता है और वो बंदा यहाँ पे जो है गिर जाता है नीचे और इसको गिल के बंदे ले जा रहे होते हैं। यहीं पे सेटो बोलता है कि ये भी एक जाल था, क्योंकि ज़्यादातर लोग यहाँ पे जब पहुँचने वाले होते हैं अपने मंजिल के पास तो वो लोग यहाँ पे ध्यान नहीं देते आसपास में और वो बेफिक्र आगे बढ़ते रहते हैं और फिर वो लोग ट्रैप में फंस जाते हैं।
हैं।
तो यहाँ पे जो लहरा होती है ये बोलती है कि सैटो बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं, हमें जो है बस एक मैप दे दिया गया और ऐसा लगा कि जैसे ये जो है एक रेस है और बस इस बंदे को जो है रेस जीतनी है। लेकिन हम लोगों ने गिल मास्टर की पूरी बात नहीं सुनी, हम लोगों ने यहाँ पे जो है सिर्फ आधी बात सुनी। गिल मास्टर ने कहा था कि हमें यहाँ पे जो है जाना है अंदर और फिर उसके बाद पहले जो वापस आना भी है। यहाँ पे उन्होंने मार्क किया है वहाँ तो हमें जाना है और वहाँ चीज़ को लेके वापस आना है, यही जो है असली टास्क है।
जय।
इसके बाद जो रेजा होता है ये बोलता है ठीक है अब मुझे समझ आ गया, अब मैं जल्दी किसी पे भरोसा नहीं करूंगा। और जिसके बाद ये लोग अब यहाँ पे जाना शुरू कर देते हैं। तभी हम देखते हैं कि ये लोग जो है यहाँ पे गेट को खोलते हैं और यहाँ पे एक बंदा बैठा होता है और ये बोलता है कि आप सभी का स्वागत है यहाँ पे। तभी रेजा बोलता है कि तुम सही में गिल के बंदे हो क्या या फिर कोई और हो यहाँ पे। ये लोग इसके ऊपर भी विश्वास नहीं कर रहे होते। तो यहाँ पे बंदा बोलता है कि आप लोग डरिए मत, मैं जो सही में जो हूँ गिल का बंदा हूँ। और जिसके बाद वो बंदा यहाँ पे जो होता है अपना कार्ड दिखाता है और ये बोलता है कि अब तो प्रूफ हो गया होगा और ये लीजिए अब तीनों के बैज, आपको जो है यहाँ पे बैच को लेके वापस जाना है अब। जिसके बाद ये तीनों बैच को यहाँ पे ले लेते हैं और बहुत ज़्यादा ही खुश हो जाते हैं और फिर ये जा रहे होते हैं सेकंड लेवल की तरफ। तभी हम देखते हैं कि जो सेटो होता है वो इन दोनों को एक नई जगह पे ले आता है और ये बोलता है कि यहाँ पे बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो जो हमें मिल सकती हैं।
कि
ये लोग जो होते हैं इस जगह को देख के काफ़ी खुश हो जाते हैं। यहीं पे रजा बोलता है कि हमें इस जगह को यहाँ पे जो है घूमना चाहिए। यहाँ पे सेटो बोलते हैं कि तुम जल्दबाजी मत करो, ये जगह यहीं पे रहेगी, पहले हमें यहाँ पे जो है गिल के अंदर जाना है ताकि हम लोग ब्राउन रैंक के जो एडवेंचर है वो बन सके। जिसके बाद यहाँ पे रेजा बोलते हैं कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और ये लोग यहाँ पे पहुंच जाते हैं गिल के बाहर और यहाँ पे ये लोग काफी थक चुके होते हैं, लगता है कि इन लोगों को बहुत सारे जाल देखने को मिले हैं। जिसके बाद ये लोग यहाँ पे जो है बैच को जमा करा देते हैं। यहाँ पे जो शीला होती है ये बोलते हैं कि आज से तुम लोग ब्राउन रैंक के एडवेंचर बन गए हो। जिसके बाद ये दोनों काफी खुश हो जाते हैं और ये बोलते हैं कि ये तो काफी अच्छा हुआ।
सेट।
सेटो बोलते हैं कि मैं एक बार दोबारा से यहाँ पे ब्राउन रैंक का एडवेंचर बन गया हूँ। जिसके बाद ये लोग सेटो का यहाँ पे शुक्रिया अदा करते हैं और ये बोलते हैं कि एक दिन हम लोग दोबारा से एक साथ में काम ज़रूर करेंगे।
फिर
वो लोग चले जाते हैं। तभी जो शीला होती है ये बोलती है कि मुझे आपसे जो है कुछ सवाल पूछने हैं। तो यहाँ पे सेटो को लगता है कि इसको पता चल गया है कि मैं ही जो हूँ सेटो हूँ।
तो
यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कि नहीं, मुझे किसी सवाल के जवाब नहीं देने। और ये जो होता है यहाँ पे जा रहा होता है। तभी यहाँ पे जो शीला होती है वो जो होती है इसका हाथ पकड़ लेती है और ये बोलती है कि प्लीज़ आप जो है मुझ पर भरोसा कीजिए और आप मेरे साथ चलिए, मुझे आपसे जो है यहाँ पे कुछ सवाल पूछने हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे ये जो होती है सेटो को रूम के अंदर ले आती है और यहाँ पे कहते हैं कि आप यहाँ पे बैठ जाइए, मुझे पता है कि आप ही जो है यहाँ पे जो है सेटो है, आखिरकार आपने मुझे बताया क्यों नहीं, मैं जो हूँ आपकी हेल्प कर सकती थी, मुझे पता है कि आप मुझे भरोसा नहीं कर रहे, लेकिन मैं आपको वादा देती हूँ कि मैं किसी को भी कुछ भी नहीं बताऊंगी और मैंने अभी तक किसी को बताया भी नहीं है, सिर्फ मेरे जो छोटा भाई है उसको बताया है, उसको भी जो है थोड़ी बहुत बातें ही बताई हैं, ज़्यादा बातें नहीं बताई हैं और वो किसी को नहीं बताएगा, ये जो है मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ। और मुझे उसको इसलिए बताना पड़ गया था क्योंकि वो वही बंदा था जो आपके ऊपर नजर रख रहा था यहाँ पे जो एग्जाम के द्वारा। फिर शीला बोलते कि आप मुझे बताइए कि आखिरकार ये सब कैसे हुआ। तो यहाँ पे सेटो कुछ भी नहीं बोल रहा होता। तभी यहाँ पे शीला कहते कि मुझे पता है कि अभी तक आपने भरोसा नहीं किया, इसलिए मैं ये मैजिक पेपर लेके आई हूँ, अगर मैंने यहाँ पे अपना प्रॉमिस तोड़ा तो एक मैजिक निकलेगा और मुझे मार देगा, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं जो हूँ आपकी हेल्प करना चाहती हूँ, तो प्लीज़ आप जो है मेरे ऊपर भरोसा कीजिए। जिसके बाद सेटो यहाँ पे जो होता है उस मैजिक पेपर के ऊपर साइन कर देता है और ये बोलता है कि तुम बहुत बड़े खतरे को यहाँ पे जो हो ले रही हो मोल। जिसके बाद यहाँ पे शीला बोलती है कोई बात नहीं, मुझे आपकी हेल्प करनी है किसी भी तरह, इसलिए मैं आपके लिए कुछ भी कर सकती हूँ।
फिर
यहाँ पे सेटो जो होता है अपने मास्क को उतारता है थोड़ा सा और अपना शक्ल दिखाता है, जिसके बाद शीला यहाँ पे काफी ज्यादा चौंक जाती है।
और
सेटो बोलते है कि मैं एक अनडेथ मॉन्स्टर बन चुका हूँ और मैं पूरी तरह से यहाँ पे मॉन्स्टर में कन्वर्ट हो चुका हूँ, लेकिन अभी भी मैं जो हूँ यहाँ पे सेटो ही हूँ। जिसके बाद ये बोलती कि मैं आपकी कैसे हेल्प कर सकती हूँ।
तो
यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है शीला को घर पे ले आता है और तभी यहाँ पे टीना बोलती क्या बात है, आज जो है मेरे घर पे एक जो है मेहमान आया है। जिसके बाद शीला कहती कि मुझे सब कुछ पता है यहाँ पे। तो टीना बोलती कि तुम्हें क्या पता है? तो शीला कहती कि मुझे पता है कि यहाँ पे ये जो है मॉन्स्टर में बदल गए हैं। जिसके बाद टीना कहती है कि ठीक है तुम अंदर आ जाओ, फिलहाल हम फिर बात करते हैं। फिर टीना जो होती है यहाँ पे जो शीला होती है उसको जो है यहाँ पे बोल रही होती है कि तुम काफी गलत कर रही हो, अगर यहाँ पे गिल को पता चल गया तो तुम जो काफी खतरे में आ सकती हो और हो सकता है कि वो लोग तुम्हें जो है बाहर निकाल दें। और रही सेटो की बात, तो ये जो है मुझे पहले भी एक बार काट चुका है, इसलिए मैंने इसको अपना ब्लड दिया है, तब ये शांत है। और यहाँ पे इसने जो है मुझे बहुत तेज से काटा था और हो सकता है कि तुम्हें भी काट ले यहाँ पे, तो तुम क्या सोच-, सोचती हो, क्या तुम अभी भी जो है इसकी हेल्प करना चाहती हो? तो यहाँ पे जो शीला होती है ये बोलती है कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे जो है इनकी हेल्प करनी है। यहीं पे सेटो कहता है कि जो टीना है वो जो है जानबूझ के शीला को यहाँ पे डरा रही है, ये यहाँ पे चेक कर रही है कि जो शीला है वो डरती है कि नहीं, और डर के मारे कहीं वो सच्चाई तो नहीं उगल सकती। सही में यहाँ पे जो टीना है वो जो है मेरे लिए बहुत कुछ कर रही है। जिसके बाद यहाँ पे शीला बिल्कुल भी नहीं डर रही होती। यहीं पे टीना बोलते हैं कि मुझे लगता है कि हम लोग इसके ऊपर भरोसा कर सकते हैं, चलो हम लोग तीनों खाना खा लेते हैं। जिसके बाद ये लोग तीनों खाना खा रहे होते हैं। यहीं पे शीला बोलते कि मैंने अफवाह तो सुनी थी कि सेटो यहाँ पे कुक कर सकते हैं, लेकिन मैंने पहली बार देखा कि ये काफ़ी अच्छे कुक कर सकते हैं। तभी यहाँ पे जो सेटो होता है, वो जो होता है एक बूंद खून को निकालता है और यहाँ पे उसको जो है चाट लेता है। यहीं पे शीला काफ़ी शौक में आ जाती है और ये बोलती है, क्या आप वैम्पायर बन चुके हैं? तो यहाँ पे टीना कहते हैं कि हाँ ये जो है अब वैम्पायर बन चुका है और मैंने इसे अपना ब्लड दिया है ताकि ये अपने आप को शांत कर सके यहाँ पे, वरना ये किसी और पे भी हमला कर सकता है। जिसके बाद यहाँ पे ये बोलती कि अच्छा ये बात है क्या? फिर यहाँ पे टीना बोलती कि वैसे तुम यहाँ पे क्या बात करने के लिए आई थी? तो यहाँ पे शीला कहती कि असल में जो एडवेंचरर है, वो जो है यहाँ पे, वो जो है सेटो की काफ़ी कंप्लेंट कर रहे हैं और यहाँ पे जो मैनेजर है, वो भी जो है यहाँ पे सेटो को काफ़ी देर से घूर रहा है और वो कह रहा है कि यहाँ पे इस बंदे के अंदर कुछ तो गड़बड़ है, मुझे जो है यहाँ पे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा इसके बारे में। और इन्हीं बीच के अंदर यहाँ पे बहुत सारे जो एडवेंचरर हैं, वो भी जो है गायब हो रहे हैं, जिसके कारण उनका शक जो हो रहा है यहाँ पक्का हो रहा है। उनको लगता है कि यहाँ पे जो सेटो है, वही जो है एडवेंचरर को गायब कर रहे हैं। यहीं पे टीना बोलती है, ये तो काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे ये बोलती है कि सेटो, मुझे लगता है कि तुम्हें दो या तीन दिन के लिए यहाँ पे जो है गिल के अंदर नहीं जाना चाहिए। तो सेटो बोलता है, ठीक है, मैं तीन दिन के लिए गिल के अंदर नहीं आता हूँ। जिसके बाद हम लोग नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि यहाँ पे सभी बंदे जो होते हैं अपना अपना जो क्विज होते हैं, उसे जो है ले रहे होते हैं। और तभी यहाँ मैनेजर आता है और ये बोलता है, क्या उस मार्क्स वाले बंदे के बारे में पता चला? तो यहाँ पे कहती कि हाँ मैंने जो है पता किया, लेकिन यहाँ पे कोई गड़बड़ नहीं है। जिसके बाद यहाँ मैनेजर बोलता है, ठीक है, तुम जाओ और बाकी बंदों की हेल्प करो यहाँ पे।
और यहीं पे जो हमारा सीन होता है वो चेंज हो जाता है।
तो गाइस
यहीं पे हम देखते हैं कि जो सेटो होता है वो जो होता है आगे की तरफ़ जा रहा होता है और ये जा रहा होता है यहाँ पे जो स्मिथ है उसके पास, ताकि ये अपनी तलवार को यहाँ पे जो है ले सके। जिसके बाद हम देखते हैं कि सेटो वो जाता है यहाँ पे जो है ब्लैक स्मिथ के पास और यहीं पे जो ब्लैक स्मिथ होता है वो इसको तलवार दे देता है। यहीं पे जो सेटो होता है वो अपनी तलवार को यहाँ पे जो है इस्तेमाल कर रहा होता है, जिसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं कि जो ब्लैक स्मिथ होता है ये बोलता है कि अगर तुम चाहो तो तुम अपनी जितनी भी डिवाइन पावर है उसका भी जो है इस्तेमाल करके यहाँ पे देख सकते हो। सेटो बोलता है ठीक है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे जो सेटो होता है वो अपनी डिवाइन पावर का यहाँ पे इस्तेमाल करने के लिए तैयार होता है और ये यहाँ पे लकड़ी को काट देता है बीच से। जिसके बाद यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है ये तलवार कुछ अच्छी लग रही है। जिसके बाद सेटो यहाँ पे कहता है कि मैं एक और अटैक करना चाहता हूँ। जिसके बाद सेटो यहाँ पे दोबारा से जो होता है अटैक करता है यहाँ पे। और इस बार ये जो होता है पेड़ को बीच में से काट देता है और जिसके बाद ये एक और अटैक करता है यहाँ पेड़ के ऊपर, जिसके बाद ये जो होता है इस पेड़ को भी यहाँ पे जो है काट देता है बीच से। लेकिन यहाँ पे हम देखते हैं कि पेड़ के अंदर जो छोटे छोटे पौधे होते हैं वो उग जाते हैं और यहाँ पे जो ब्लैक स्मिथ होता है ये बोलता है सही में ये तो कमाल हो गया, लगता है कि ये तुम्हारी जो डिवाइन पावर है उसका जो है इफ़ेक्ट है। यहाँ पे सेटो बोलता है कि मुझे कुछ भी नहीं पता है। जिसके बाद ब्लैक स्मिथ बोलता है क्या तुम्हें कभी यहाँ पे किसी गॉड से कोई पावर मिली थी क्या, या फिर तुम्हें किसी गॉड ने ब्लेसिंग दी हो? तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन हाल ही में मैंने जो है एक मंदिर को यहाँ पे जो है ठीक किया था। दम से एक गॉड मेरे सामने आई थी और उसने मुझे आशीर्वाद तो दिया था।
तो यहाँ पे ब्लैक स्मिथ बोलता है, लगता है कि ये उसी की वजह से है। सेटो बोलता है कि मुझे लगा कि वो गॉड यहाँ पे जो इतनी पावरफुल नहीं है, मुझे लगा कि वो जो है लो लेवल की गॉड है। जिसके बाद ब्लैक स्मिथ बोलता है कि भले ही वो लो लेवल की गॉड हो, लेकिन उसने तुम्हें पावर दे दी है और तुम्हारा जो डिवाइनरी अटैक है वो जो है काफी अच्छा हो गया है। यहीं पे जो ब्लैक स्मिथ होता है ये बोलता है कि तुम ये बताओ कि तुम्हें तलवार कैसे लगी, कि तुमने सारे टेस्ट कर लिए। तो सेटो बोलता है लेकिन मुझे एक और टेस्ट करना है, यहाँ पे मुझे सारी पावर को मिला के एक फाइनल अटैक करना है। यहीं पे जो ब्लैक स्मिथ होता है ये बोलता है क्या तुम पागल हो चुके हो, अगर तुम यहाँ पे इसका अटैक करोगे तो तुम्हारी जो बॉडी है वो भी जो है ब्लास्ट हो सकती है। सेटो यहाँ पे अपने मन के अंदर सोचता है कि चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे यहाँ पे जो मिस्ट्री लेवल का एडवेंचरर है वो बनना है और मुझे पता है कि मेरी बॉडी यहाँ पे जो आराम से इस अटैक को झेल लेगी, क्योंकि मैं अभी आधा जो हूँ इंसान हूँ और आधा जो हूँ मॉन्स्टर हूँ, और इसलिए मेरी बॉडी की जो कैपेबिलिटी है वो जो है बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। जिसके बाद हम देखते कि सेटो यहाँ पे जो होता है अटैक करने के लिए तैयार हो जाता है और यहीं पे हम देखते कि सेटो सीधा जो होता है लकड़ी के ऊपर यहाँ पे जो है अटैक कर देता है और यहीं पे जो लकड़ी होती है वो एकदम से यहाँ पे जो है एक गोल सी बॉल बन जाती है और यहीं पे गोल गोल घूमने लग जाती है और जिसके बाद ये नीचे गिर जाती है। यहीं पे ये लोग ये देख के काफी शौक में आ जाते हैं। यहीं पे जो सेटो की तलवार होती है उसका जो है पूरा ही चूरा बन जाता है। जिसके बाद ये बंदा बोलता है कि आखिरकार मैं तुम्हारा क्या करूं, चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें नई तलवार दे देता हूँ। फिर वो बंदा सेटो को नई तलवार दे देता है और जिसके बाद सेटो यहाँ से जा रहा होता है। तभी हम देखते कि यहाँ पे एक बंदा जो होता है एक बंदे को परेशान कर रहा होता है और ये बोलता है कि हम लोग जो गिल के बाहर की रिक्वेस्ट है उनको जो है नहीं लेते, इसलिए अच्छा यही होगा कि तुम यहाँ से भाग जाओ वरना मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। यहीं पे जो सेटो होता है वो यहाँ पे आ जाता है और ये बोलता है कि आखिरकार ये सब क्या हो रहा है। सेटो को देख के जो ये बंदा होता है ये जो होता है डर जाता है और यहाँ से चला जाता है। जिसके बाद सेटो यहाँ पे इस लड़के से पूछता है कि बताओ क्या हुआ है। तो यहाँ पे जो लड़का होता है ये बोलता है कि प्लीज आप जो है मेरी हेल्प कीजिए, मुझे आपकी हेल्प चाहिए। जिसके बाद नेक्स्ट में हम देखते हैं कि ये लोग बग्गी के अंदर जा रहे होते हैं। यहीं पे हम फ्लैशबैक का सीन देखते हैं जहाँ पे ये बच्चा पहुंच जाता है टीना के घर पे और ये बोलता है कि मैं एथोड विलेज से आया हूँ और यहाँ पे मेरे विलेज में काफी गड़बड़ हो रही है। यहाँ पे टीना बोलती कि मैंने इस विलेज के बारे में सुना हुआ है, इसके अंदर काफी यूनिक सा फेस्टिवल होता है। तो यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि हाँ मैं उसी फेस्टिवल के बारे में बात कर रहा हूँ। यहाँ पे जो बंदे हैं वो जो है बलिदान देते हैं उस फेस्टिवल के अंदर जो यंग लेडी होती है उनका, क्योंकि यहाँ पे एक मोस्टर आ चुका है और हमें उसको बलिदान देना पड़ता है ताकि वो हमारे गांव वालों को कुछ भी ना करे। इसलिए हर साल यहाँ पे एक लड़की जाती है गांव से और वहाँ पे जो है वो कभी वापस नहीं आती और वहाँ पे वो ड्रैगन उसको जो है खा जाता है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप प्लीज जो है मेरी हेल्प कीजिए, क्योंकि अगली जो लड़की है वो जो है मेरी बहन है और मेरी बहन के अलावा मेरा कोई और परिवार नहीं है, प्लीज आप मेरी हेल्प कीजिए। यहीं पे सीन प्रेजेंट का आता है और ये लोग यहाँ पे गांव की तरफ जा रहे होते हैं और जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग गांव के अंदर पहुंच जाते हैं और यहीं पे सेटो बोलता है ये तो काफी छोटा गांव है। यहीं पे जो लड़का होता है ये बोलता है कि हाँ ये छोटा तो है। जिसके बाद रे जो होता है अपने जो घर होता है वहाँ पे ले जाता है सेटो को और तभी रे की जो बहन होती है वो बाहर आ जाती है। यहाँ पे रे बोलता है कि ये जो है सेटो है और ये जो है एक एडवेंचरर है और यहाँ पे जो इसकी बहन होती है वो काफ़ी गुस्सा हो जाती है और ये बोलती है, क्या तुम एक एडवेंचर हो? तुम चुपचाप से यहाँ पे चले जाओ, मेरा भाई जो है पागल है।
है।
यहाँ पे तुम उसकी बात सुन के आए, मुझे काफ़ी खुशी मिली, लेकिन यहाँ पे जो अथोड़ गाँव है ये जो है इसका पुराना परंपरा है और इसे कोई भी नहीं बदल सकता। अब मेरी भारी है और मुझे जाना ही पड़ेगा, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप चले जाइए। तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि मुझे तुम्हारे भाई ने बुलाया है, अगर वो कहेगा तो मैं चला जाऊंगा, लेकिन यहाँ पे इसका भाई तो नहीं बोलता कुछ भी।
इसके
इसके बाद रे की बहन बोलती है ठीक है तुम यहाँ पे रह सकते हो, लेकिन तुम यहाँ पे जो फेस्टिवल है उसके अंदर कोई दखल अंदाजी मत करना, समझे ना? यहाँ पे चुपचाप से यहाँ पे रहना और चले जाना बाद में।
इस
इसके बाद सेटो यहाँ पे अंदर आ जाता है। यहाँ पे जो रे होता है ये बोलता है कि मुझे माफ कर देना मेरी बहन की तरफ से। तो यहाँ सेटो बोलता है कोई बात नहीं। यहाँ पे रे बोलता है लेकिन आपको कुछ भी करके मेरी बहन को बचाना पड़ेगा। यहाँ पे सेटो बोलता है ठीक है। जिसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट डे का सीन, जहाँ पे सेटो जो होता है गांव के अंदर घूम रहा होता है। तभी इसकी नजर यहाँ पे जो है कुछ मर्चेंट के ऊपर जाती है जो बच्चों को कैंडी दे रहे होते हैं और बोल रहे होते हैं कि तुम अपने डैड को बोलना कि वो मुझसे जो है सामान खरीदे।
तभी
तभी यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है इन मर्चेंट के पास आ जाता है। अब सेटो का ऐसा रूप देख के यहाँ पे जो बच्चे होते हैं वो बहुत ज्यादा डर जाते हैं और वो यहाँ से भाग जाते हैं। तभी यहाँ पे जो मर्चेंट होता है ये बोलता है कि मैंने तुम्हें आज से पहले कभी देखा नहीं, क्या तुम यहाँ पे फेस्टिवल देखने आए हो? तो सेटो बोलता है कि हाँ मैं फेस्टिवल ही देखने आया हूँ। तो मर्चेंट बोलता है ठीक है फेस्टिवल को देखो और यहाँ से चले जाओ। और यहाँ पे ये कहते हुए जो मर्चेंट होता है वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो रहा होता है। यहीं पे सेटो बोलता है ठीक है। तभी यहाँ पे जो रे होता है वो सेटो को बुला लेता है। यहाँ पे सेटो रे के पास आता है और बोलता है कि जो ये मर्चेंट है ये क्या हमेशा से यहाँ पे आते थे? तो यहाँ पे जो रे होता है ये बोलता है कि हाँ ये जो है कुछ समय से यहाँ पे जो है आ रहे हैं और अपनी चीज़ों को बेच रहे हैं इस गांव के अंदर। इसके बाद हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि यहाँ पे शाम हो जाती है और यहाँ पे जो रे की बहन होती है वो यहाँ पे तैयार हो रही होती है अपना जो है बलिदान देने के लिए।
तभी
जो लेडीज इसको तैयार कर रही होती है यहाँ पे ये बोलती है कि तुम्हारे भाई ने सबको जो है मना लिया है यहाँ पे जो है बलिदान ना देने के लिए, तो प्लीज तुम जो है यहाँ पे बलिदान मत दो।
सभी
सभी लोग यहाँ पे मान चुके हैं कि हमें बलिदान नहीं देना चाहिए। तो यहाँ पे रे की बहन बोलती है कि नहीं ये जो है मेरा किस्मत है और मुझे ये करना ही पड़ेगा, अगर मैं यहाँ पे बलिदान नहीं दूंगी तो यहाँ पे जो मॉन्स्टर है वो जो है विलेज को डिस्ट्रॉय कर देगा, इसलिए मुझे बलिदान देना ही पड़ेगा। तभी हम नेक्स्ट सीन में देखते कि यहाँ पे रे की बहन जो होती है पहुंच जाती है बलिदान देने के लिए और यहीं पे जो रे होता है और साथ में जो सेटो होता है वो लोग भी आ जाते हैं इसके जहाज के ऊपर। यहीं पे जो रे की बहन होती है वो जा रही होती है यहाँ पे जहाज के ऊपर चढ़ के। तभी यहाँ पे जो ड्रैगन होता है वो जो होता है आ जाता है इनके सामने और यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है कि तुम
यहाँ पे जो लालटेन है उसे जो है फेंक दो। जिसके बाद हम देखते हैं कि रे की बहन यहाँ पे लालटेन को नहीं फेंक रही होती तो सेटो खुद ही फेंक देता है और जिसके बाद ये जो होता है सीधा जो मोस्टर होता है उसे लड़ने के लिए आगे जो है बढ़ जाता है और यहाँ पे मोस्टर के ऊपर हमला कर देता है। लेकिन जैसे ये मोस्टर के ऊपर हमला करता है, यहाँ पे ये सीधा ही जो होता है मोस्टर के अंदर घुस जाता है और मोस्टर के पीछे यहाँ पे जो होती है शिप होती है, वो भी जो है उन्हीं मर्चेंट की। यहाँ पे सेटो बोलता है कि मुझे लगा ही था कि तुम ही इनके जो पीछे हो। यहाँ पे जो मर्चेंट होता है ये बोलता है कि मैं तुम्हें कहा था कि तुम चुपचाप से चले जाओ, लेकिन लगता है कि तुम्हें अब जो है मारना ही पड़ेगा। जिसके बाद सेटो जो होता है इन मर्चेंट के ऊपर हमला कर देता है और इन सभी को यहाँ पे जो होता है पकड़ लेता है। और इन सभी को पकड़ने के बाद सेटो जो होता है शिप को किनारे पे ले आता है और यहाँ पे इन सभी को ले जाता है गाँव वालों के पास। यहाँ पे गाँव वाले इन बंदे के ऊपर काफी गुस्सा हो रहे होते हैं। यहाँ पे सेटो बोलता है कि मैंने तो शुरू में ही इनको जो है नोटिस कर लिया था। तभी एक गाँव वाला बोलता है कि जो बाकी लड़कियाँ हैं क्या वो जिंदा है? तो यहाँ पे जो ये बंदा होता है ये बोलता है कि हाँ वो जिंदा है, वो जो है दूसरे किनारे पे है। असल में हम जो है उनको बेचने वाले थे, इसलिए हमने जो है अभी तक उनको जो है जिंदा रखा है। यहाँ पे जो गांव वाले होते हैं वो जो होते हैं इनके ऊपर काफी गुस्सा हो रहे होते हैं। तभी यहाँ पे जो सेटो होता है ये बोलता है ठीक है मैं जो हूँ अब जाता हूँ वापिस। सेटो यहाँ पे जा ही रहा होता है तभी रे की बहन आती है और इसको जो है किस कर लेती है। जिसके बाद सेटो यहाँ पहुंच जाता है और ये जो होता है यहाँ पे टीना को सारी बातें जो है बता देता है और ये जो होता है किस वाली बात भी बता देता है। तो यहाँ पे टीना काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है।
यहीं पे हम देखते हैं कि जो सेटो होता है वो यहाँ पे एडवेंचर गिल्ड के अंदर आया होता है और ये यहाँ पे अपने लिए क्विज देख रहा होता है। तभी इसकी नज़र एक क्विज पे जाती है जिसके ऊपर एक ब्रॉन्ज कॉइन दिया हुआ है। यहाँ सेटो बोलता है ये ऐसा लगता है कि जैसे ये बंदा हमसे जो है फ्री में काम करवाना चाहता है, लेकिन यहाँ पे कुछ एडवेंचर ऐसे भी हैं जो पैसों के लिए काम नहीं करते, वो लोग सिर्फ बंदों की हेल्प करना चाहते हैं, वो लोग जो है इस क्विज को कर सकते हैं। तभी यहाँ पे जो रीना होती है वो आ जाती है और ये बोलती कि तुम क्या कर रहे हो। तो यहाँ सेटो बोलता है कि तुम चिंता मत लो, मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था कि मैं लेबरेंट में नहीं जाऊंगा, इसलिए मैं वहाँ पे नहीं जा रहा हूँ। यहाँ पे ये बोलती कि मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ यहाँ पे एक अच्छा क्विज जो है चूज करने में, जो आसान रहेगा तुम्हारे लिए। सेटो बोलता है लेकिन मैंने यहाँ पे एक क्विज को चूज कर लिया है, मैं जो हूँ यहाँ पे जो ये रेड फ्लावर है इनको जो है कलेक्ट करने के लिए जाने वाला हूँ। तो यहाँ पे शीला बोलते हैं लेकिन तुम अपना ध्यान रखना क्योंकि ये फ्लावर बहुत ज़्यादा कम मिलते हैं और जहाँ पे ये मिलते हैं वो जो है काफ़ी ज़्यादा खतरे वाली जगह होती है। यहीं पे सीन चेंज होता है, हम देखते हैं कि सेटो एक घर के बाहर आया होता है। इसी घर ने यहाँ पे जो है क्विज दिया होता है। सेटो यहाँ पे दरवाजे को नॉक करने लग जाता है। तभी एक लड़की बाहर आती है और ये बोलती कि जो पादरी हैं वो जो है बाहर गए हुए हैं। तो यहाँ पे ये बोलता है कि मैं एडवेंचर गिल्ड से आया हूँ और मैंने आपका जो क्विज है वो जो है लिया हुआ है, लेकिन मुझे उसके बारे में कुछ जानकारी चाहिए। लड़की बोलती है ठीक है आप जो है अंदर आ जाइए। जिसके बाद सेटो अंदर आ जाता है। यहाँ पे लड़की बोलती है कि सभी लोग ध्यान रखना, ये जो है एडवेंचर है तो इसे जो है परेशान मत करना। तभी हम देखते कि जो बच्चे होते हैं वो यहाँ पे चले जाते हैं सेटो के पास और वो लोग सेटो से बिल्कुल नहीं डर रहे होते।
तभी जो लड़की होती है ये बोलती है कि मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि तुम्हें जो एडवेंचर वाले बंदे हैं उनसे जो है दूर रहना चाहिए, वो लोग जो है बहुत ज़्यादा ही खतरनाक होते हैं। तभी यहाँ पे लड़की को एहसास होता है कि यहाँ पे सैटो भी एक एडवेंचरर है और कहीं इसे बुरा ना लग जाए मेरी बातों का। यहाँ पे सैटो बोलता है कि मुझे तुम्हारी बातों का कोई बुरा नहीं लगा, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, यहाँ पे बहुत सारे जो एडवेंचरर होते हैं वो खतरनाक होते हैं, इसलिए तुम लोगों को एडवेंचर से दूर रहना चाहिए। जिसके बाद ये बच्चों को बोलता है ऐसा ही और यहाँ बच्चे दूर हो जाते हैं। यहाँ पे लड़की बोलती कि मिस्टर सैटो आप जो है बहुत ज़्यादा ही अच्छे बंदे हैं। इसके बाद सैटो बोलता है कि तुम मुझे अब जो है जानकारी दो अपने जो है क्विज के बारे में, आखिरकार तुम्हें वो फ्लावर क्यों चाहिए। जिसके बाद लड़की बोलती कि मैं बताती हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग एक जो है रूम के अंदर चले जाते हैं। यहाँ पे रूम के अंदर एक लेडी होती हैं और ये बोलते हैं कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप जो है हमारी हेल्प करने के लिए आए हैं, मुझे पता है कि आप नीचे जो मोस्टर हैं उनको जो है मारने के लिए आए हैं। अभी हाल ही में बेसमेंट में बहुत सारे जो मोस्टर हैं वो अपीयर होने लगे हैं, प्लीज आप हेल्प कीजिए। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग बाहर आ जाते हैं। यहाँ पे जो एलिजा होती है ये बोलती कि मुझे यहाँ पे वो फ्लावर इसलिए चाहिए ताकि मैं यहाँ पे जो दवाई है वो जो है बना सकूं, क्योंकि जिस लेडी को आपने देखा वो जो है यहाँ पे डिवाइन पावर का यूज नहीं कर सकती, लेकिन वो फिर भी उसका इस्तेमाल करती हैं, जिसके कारण वो बहुत ज्यादा बीमार पड़ चुकी हैं। हम लोगों ने हीलर को भी बुलाया था, लेकिन यहाँ पे जो हीलर हैं उन्होंने जो है जवाब दे दिया और कहा कि वो लेडी उनसे जो है ठीक नहीं हो सकती। यहाँ पे सेटो बोलता है ठीक है मैं अब समझ गया कि तुम्हें उस ड्रैगन फ्लावर की जरूरत क्यों पड़ी, तुम्हें जो है यहाँ पे उस लेडी का जो है इलाज करना है, उससे जो है दवाई बना के। तो यहाँ पे लड़की बोलती कि हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। सेटो बोलता है कि मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं यहाँ पे उस फ्लावर को तुम्हारे लिए ले आऊंगा। तो यहाँ पे लड़की इसको थैंक यू बोलती है। सेटो बोलता है लेकिन उससे पहले मुझे बेसमेंट को जो है क्लियर करना पड़ेगा। यहाँ पे एलिजा बोलती कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं भी जो हूँ आपकी हेल्प करूंगी, हम दोनों नीचे जो बेसमेंट है उसे जो है ठीक कर देंगे। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये दोनों बेसमेंट में पहुंच जाते हैं, लेकिन यहाँ पे जो सेटो होता है वो एलिजा को बोलता है कि तुम्हें वापस जो है चले जाना चाहिए, जो मोस्टर हैं वो जो है खतरनाक हो सकते हैं। एलिजा बोलती कि नहीं मैं जो हूँ आपकी हेल्प जरूर करूंगी। तो सेटो बोलता है ठीक है चलो फिर। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग यहाँ पे जाते हैं तो यहाँ पे जो मोस्टर होते हैं वो असल में चूहे होते हैं और यहाँ पे सेटो को देख के जो बाकी चूहे होते हैं वो भाग जाते हैं, लेकिन एक चूहा यहाँ पे रह जाता है और वो चूहा डायरेक्ट यहाँ पे सेटो के ऊपर हमला कर देता है और उसके हाथ को काट लेता है, जिससे उसका खून यहाँ पे इसके दांत में लग जाता है। और जिसके बाद हम देखते हैं कि चूहे को काफी ज्यादा दर्द हो रहा होता है और एकदम से इसका कलर चेंज हो जाता है। यहाँ पे सेटो कहता है कि मैं समझ गया, अब ये जो है मेरा गुलाम बन गया है। जिसके बाद हम देखते हैं कि सेटो चूहे को लेके घर पे आ जाता है और यहाँ पे ये बोलता है कि इसे मैंने जो है यहाँ पे जो ऑर्फनेज था उसके अंदर जो है ढूंढा है और इसने मेरे ऊपर हमला किया, जिसके बाद मेरा खून इसके मुंह में चला गया। अब ये जो है मेरा गुलाम बन चुका है। यहाँ पे टीना बोलती कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि यहाँ पे एक वैम्पायर के अंदर ये भी पावर आ सकती है जो यहाँ पे दूसरे बंदों को कंट्रोल कर सकता है, लेकिन ये बहुत अच्छा हुआ। सेटो बोलते है क्या मैं इसे यहाँ पे रख सकता हूँ? तो यहाँ पे ये बोलती कि हाँ हम इसे यहाँ पे रख सकते हैं, मैं इसका खून का सैंपल लूंगी और यहाँ पे इसको जो है चेक करूंगी। और मेरे दिमाग में कभी ये आइडिया आया नहीं था कि मैं तुम्हारा खून किसी और क्रिएचर को पिलाऊं, लेकिन अब मैं पिला के देखूंगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि सेटो यहाँ पे जो होता है बैठा होता है और ये बोलता है कि मैं अभी तक जो हूँ अनडेथ हूँ, इसलिए मैं अब जो हूँ सो नहीं सकता हूँ, लेकिन अगर मैं इस तरह रात को घूमूंगा तो यहाँ पे बंदों को काफी अजीब लगेगा। जिसके बाद हम देखते कि यहाँ पे टीना जो है आ जाती है और ये बोलती कि चलो खाना जो है तैयार हो गया है।
जिस
इसके बाद हम देखते कि ये लोग खाना खाने के लिए बैठ जाते हैं और यहाँ पे जो सेटो होता है वो इसको बताता है कि कल मैं मोस्टर से लड़ने के लिए जाने वाला हूँ। टीना बोलती कि एक बार तुम फिर सोच लो, क्योंकि वहाँ पे जो मोस्टर हैं वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं और अपने मुंह से एसिड जो है उगलते हैं, जिससे तुम्हें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। और साथ में तुम्हारा जो रैंक है उस रैंक के एडवेंचर अकेले नहीं जाते, वो लोग जो है झुंड बना के फिर जाते हैं उस जगह पे ताकि वो वहाँ पे मोस्टर से फाइटिंग कर सके। और मुझे लगता है कि अगर तुम अकेले गए तो तुम्हारे लिए खतरनाक हो सकता है। तो यहाँ सेटो बोलता है कि तुम चिंता मत लो, मैंने यहाँ पे जो होली वाटर है उसे जो है ले रखा है। तो यहाँ पे टीना बोलती क्या हुआ अगर होली वाटर काम नहीं किया तो फिर तो तुम बहुत बड़ी मुसीबत में आ जाओगे।
तो
तो यहाँ पे सेटो बोलता है कुछ भी नहीं होगा, मुझे जो है जाना ही पड़ेगा, मुझे उस बच्ची की हेल्प करनी है। तो यहाँ पे टीना बोलती है ठीक है, जब तुमने मन बना लिया है तो आखिरकार मैं क्या कर सकती हूँ, चलो ठीक है तुम खाना खा लो, वरना जो खाना है वो ठंडा हो जाएगा और यहाँ पे जो खाना है वो वेस्ट हो जाएगा।
चलो
तो सेटो बोलता है ठीक है मैं खाना खा लेता हूँ। फिर सेटो जो होता है यहाँ पे खाना खाना शुरू कर देता है और सेटो बोलता है कि खाना बहुत ज़्यादा अच्छा है, मैंने बहुत टाइम बाद इतना जो है अच्छा खाना खाया है, वो भी जो है एक सिंपल खाना। तो यहाँ पे टीना बोलती कि ये सिंपल खाना नहीं है, इसके अंदर मैंने जो है अपना खून मिलाया हुआ है। सेटो बोलता है कि अब मुझे समझ आया कि ये खाना मुझे इतना अच्छा क्यों लग रहा है। तो यहाँ पे टीना बोलती कि चलो तो कम से कम तुम्हें ये खाना अच्छा तो लगा। फिर हम जो है नेक्स्ट डे के सीन को देखते हैं जहाँ पे सेटो घोड़ा गाड़ी में बैठ के जा रहा होता है उस जगह पे और ये जो होता है उस जगह पे पहुंच जाता है। सेटो यहाँ पहुंच के आगे की तरफ जा रहा होता है, तभी एकदम से इसके ऊपर जो है हमला हो जाता है, वो भी जो है तीरों की हेल्प से। यहाँ पे सेटो जो होता है उस हमले से किसी न किसी तरह यहाँ पे जो है बच जाता है। फिर सेटो यहाँ पे देखता है कि आखिरकार यह कौन कर रहा है।
है।
तो यहाँ पे ये देखता है कि जो हमला है वो गोबलिन कर रहे हैं। ये बोलता है ये तो काफी खतरनाक बात हुई, क्योंकि यहाँ पे जो मॉन्स्टर है वो जो है हथियारों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये तो और भी स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे इससे।
से
सेटो बोलता है लेकिन फिर भी मुझे जो है इनको यहाँ पे रोकना तो पड़ेगा ही। जिसके बाद ये सीधा जो है इनके ऊपर हमला करता है और एक ही बार में इनको जो है खत्म कर देता है। जिसके सेटो अपने चूहे को बोलता है कि अगली बार से तुम्हें जो है काम करना पड़ेगा। जिसके बाद ये लोग जो है एक ब्रिज को जो है पार कर रहे होते हैं। ब्रिज को पार करते वक्त जो ब्रिज होता है वो जो होता है टूट जाता है, लेकिन हम देखते कि यहाँ पे एक जो मोस्टर होता है वो आ जाता है और ये सीधा सेटो के ऊपर यहाँ पे जो हमला कर देता है। लेकिन यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है इस मोस्टर को देख लेता है आते हुए और वो सीधा एक ही बार में अपनी तलवार से इस मोस्टर को यहाँ पे जो है मार देता है, जिसके सेटो यहाँ पे जो है बाहर आ जाता है। लेकिन तभी एक मोस्टर इसके पीछे आ जाता है। सेटो जो होता है यहाँ पे भागना शुरू कर देता है और ये बोलता है कि मैं जो होली वाटर लेके आया था वो जो है काम नहीं कर रहा, आखिरकार अब मुझे क्या करना चाहिए। तभी हम देखते कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा मोस्टर सेटो को मारने वाला होता है। सेटो बोलता है कि मेरे पास कोई और चारा नहीं है और ये सीधा इसके ऊपर हमला करता है। लेकिन यहाँ पे ये जो होता है जहर को उगल देता है, लेकिन सेटो जो होता है इसके जहर को यहाँ पे जो है काट देता है और डायरेक्ट इसके ऊपर हमला करता है। लेकिन सेटो का हमला इसके ऊपर जो है काम नहीं करता। सेटो बोलता है कि मेरा हमला इसके ऊपर काम नहीं कर रहा, आखिरकार मैं अब क्या करूं। तभी हम देखते कि सेटो का जो चूहा होता है वो जो होता है एकदम से उड़ने लग जाता है और यहाँ पे अपनी जो डिवाइन पावर होता है उसका इस्तेमाल करता है और सीधा इसके जो है मुंह में घुस जाता है। लेकिन एकदम से ये मॉन्स्टर उसको थूक देता है। सेटो यहाँ पे उस चूहे को पकड़ लेता है और ये बोलता है अगली बार से तुम मेरी पावर का इस तरह से इस्तेमाल नहीं कर सकते। जिसके सेटो को समझ आ जाता है कि यहाँ पे इस मॉन्स्टर के ऊपर अगर मैं डिवाइन पावर से इस्तेमाल करूँ तो यहाँ पे जो है मर सकता है। इसके बाद हम देखते हैं कि सेटो वैसा ही करता है, ये अपनी डिवाइन पावर को एक्टिवेट कर देता है और डायरेक्ट यहाँ पे जो है मॉन्स्टर के ऊपर हमला कर देता है और यहाँ पे जो मॉन्स्टर होता है वो जो होता है मर जाता है। मॉन्स्टर के मरने के बाद यहाँ पे जो सेटो होता है वो इसकी बॉडी को यहाँ पे जो है कलेक्ट कर लेता है और जिसके बाद ये आगे की तरफ जा रहा होता है और हम देखते हैं कि फाइनली सेटो जो होता है पहुंच जाता है जो फूल होते हैं उनके पास। सेटो यहाँ पे फूलों को उठा रहा होता है। तभी ये देखते हैं कि पीछे कोई बंदा आ गया है। यहाँ पे ये बंदा बोलता है कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि कोई बंदा यहाँ तक जो है पहुंच पाएगा। यहीं पे हम देखते हैं कि जो शीला होती है ये बोल रही होती है कि सेटो क्या तुम सही में जो लूटरा फैमिली है वहाँ पे जाने वाले हो? तो सेटो बोलते हैं कि हाँ मेरा कोई प्लान नहीं है उनको जो है मना करने का। शीला बोलती है लेकिन मुझे गड़बड़ लग रही है क्योंकि उसने आज तक कोई जो रिक्वेस्ट है वो जो है नहीं दी थी, लेकिन एकदम से उसने जो है रिक्वेस्ट दी है। मैंने माना कि आपने रिक्वेस्ट को जो है पूरा कर लिया है, लेकिन फिर भी कुछ तो गड़बड़ लग रही है। सेटो मैन में कहता है कि मैं समझ गया हूँ कि आखिरकार शीला जो है इतना क्यों डर रही है। अगर उन लोगों को पता चला कि मैं मॉन्स्टर हूँ तो वो लोग जो है मुझे मार देंगे, लेकिन अगर उन लोगों को दिक्कत होती तो वो लोग जो है मुझे कभी जो है कुछ नहीं देते। इसका मतलब उनको जो है मेरे जो लुक है उससे जो है कोई मतलब नहीं है। सेटो बोलता है कि आप चिंता मत लीजिए, यहाँ पे सब कुछ जो है ठीक होगा, अगर कुछ होगा तो मैं जो हूँ आपको बता दूंगा। इसके बाद नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सेटो जो होता है लुटुआ जो फैमिली होती है उसके कैसल के बाहर खड़ा होता है और उसके बाद वो जो होता है उनकी भूल भुलैया में यहाँ पे जो है घूम रहा होता है, क्योंकि भूल भुलैया के अंदर से ही यहाँ पे जो है इसको रास्ता मिलेगा कैसल के अंदर जाने का, इसलिए इसको जो है पहले भूल भुलैया को पार करना पड़ेगा। तभी ये एक सैनिक की बात को याद करता है। सैनिक बोलता है कि तुम सूरज पे जो है बिल्कुल भरोसा मत करना। फिर सेटो जो होता है आगे की तरफ जा रहा होता है, तभी इसको एक गेट दिखाई देता है, लेकिन वो यहाँ पे महल का एंट्री गेट नहीं होता और जैसे ही अंदर आता है, ये देखता है कि यहाँ पे एक लड़की जो है बैठी हुई है और लड़की बोलती है, क्या आप हार मानना चाहते हैं?
हैं।
सैटो बोलता है कि नहीं, मैं हार नहीं मानना चाहता, मैं जो एक बार और ट्राई करना चाहता हूँ। यहाँ पे लड़की बोलती है, ठीक है, आप जो है एक बार और ट्राई कर सकते हो, लेकिन उससे पहले आप क्यों ना ब्रेक ले लो और मेरे साथ जो है चाय पी लो, क्योंकि आप जो हमारी फैमिली के जो गेस्ट हो। जिसके बाद सेटो बोलता है, ठीक है। सेटो जो होता है इस लड़की के पास चाय पीने के लिए बैठ जाता है। यहाँ पे लड़की चाय जो है दे रही होती है सेटो को। लड़की यहाँ पे जब चाय बना रही होती है, सेटो बोलता है, लगता है कि ये जो है एक मैजिक आइटम है, क्योंकि इसमें जो चाय पत्ती है वो जो है नहीं डाली है। लड़की यहाँ पे सेटो को देख लेती है और ये समझ जाती है कि ये काफी कंफ्यूज है। जिसके बाद ये बताती है कि असल में ये जो है एक मैजिक टी पॉट है और ये जो है यहाँ पे जो चाय का फ्लेवर होता है उसको जो है याद कर लेता है और जब तुम इसमें गर्म पानी डालते हो तो यहाँ पे जो चाय है वो जो है बन के तैयार हो जाती है। सेटो बोलता है कि ये तो बहुत ज़्यादा ही अमेजिंग टूल है, आपको ये टूल कहाँ से मिला?
ला।
लड़की बोलती कि ये टूल मुझे जो है लेबोरेटरी से मिला है और यहाँ पे इसे जो है 2000 साल पहले जो है बनाया गया था और ये जो है अब बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है।
देख।
देखा जाए तो ये अब 3000 जो प्लेटिनम कॉइन होते हैं उनका जो है ये मिलता है। तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि जो ये किंगडम है ये जो है बाकी किंगडम से काफ़ी अलग है, क्योंकि यहाँ पे जो टी पोर्ट है उसका प्राइस ही पूरे जो है बंदे की ज़िंदगी का प्राइस है। मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे ये जो टी पोर्ट है ये बहुत महंगा है, अगर इतने पैसे किसी बंदे को मिल जाए तो वो जो है पूरी ज़िंदगी आराम से जो है बैठ के खा सकता है। फिर सेटो यहाँ पे चाय को पी लेता है और ये बोलता है कि चाय बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो यहाँ पे लड़की बोलती कि ये सुन के मुझे काफ़ी खुशी हुई, इस चाय को हमने बहुत साल पहले बनवाया हुआ था। यहाँ पे सेटो बोलता है कि आज से पहले मैंने जो है इतनी अच्छी चीज़ कभी जो है नहीं पी थी। इसके बाद लड़की बोलती है कि आपका शुक्रिया। फिर लड़की जो होती है सेटो के मार्क्स पे जो है ध्यान देती है और ये बोलती है, मुझे लगता है कि आपका जो मार्क्स है वो भी जो है यहाँ पे एक जो है मैजिक टूल है। तो यहाँ सेटो बोलता है कि हाँ ये एक मैजिक टूल है। तो लड़की बोलती है क्या आप मुझे बता सकते हो कि आखिरकार आपको जो है मैजिक टूल कहाँ पे मिला? तो सेटो बोलता है कि ये मुझे जो माइल्स है वहाँ पे मिला था, वो भी जो है मिलिया के माइल्स में। लड़की बोलती है तो कमाल की बात है, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि उस तरह की माइल्स में यहाँ पे जो है इतनी कमाल की जो चीज़ है वो जो है मिल सकती है। यहाँ पे सेटो बोलता है कि आखिरकार मैं इसे क्या बताऊं कि ये कितने प्राइस का है। फिर लड़की बोलती है कि मुझे आपसे जो है एक सवाल पूछना है। सेटो बोलता है कि पूछिए। फिर लड़की बोलती है कि मैं जो हूँ यहाँ पे कहना चाहती हूँ, क्या आप मुझे ये जो मार्क्स है ये दे सकते हैं? मुझे पता है कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन मुझे ये चाहिए, क्या आप दे सकते हैं? आप टेंशन मत लीजिए, मैं जो हूँ इसके लिए आपको जो है पे भी करूँगी। यहीं पे जो सेटो होता है वो अपने मन के अंदर सोच रहा होता है कि अगर मैं इस मार्क्स को रिमूव कर पाता तो मैं जो हूँ इसको दे देता, लेकिन अगर ये मार्क्स नहीं होता तो मेरा जो असली चेहरा है वो जो है सामने आ जाता, इसलिए मैं इसको नहीं दे सकता। फिर ये लड़की को बोलता है कि मुझे माफ़ कीजिएगा, लेकिन मैं इसको जो है नहीं दे सकता हूँ। लड़की बोलती है कोई बात नहीं, मुझे भी माफ़ कीजिएगा। इसके बाद सेटो यहाँ से जो है जा रहा होता है। लड़की बोलती कि मैं आपको एक जो हिंट देना चाहती हूँ, आप जो है यहाँ पे सूरज को जो है मत देखिएगा। सेटो बोलता है ठीक है, जिसके बाद ये दोबारा भूल भुलैया के अंदर घूम रहा होता है, लेकिन अब ये बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे शाम जो है हो जाती है और फाइनली सेटो को रास्ता जो है मिल जाता है। फिर सेटो बाहर आ जाता है, लड़की बोलती है कि फाइनली आप जो है बाहर आ गए, तो ये बोलते हैं किसी का शुक्रिया जिसने मुझे हिंट दी थी। जिसके बाद हम देखते हैं लड़की बोलती कि मेरा नाम लोरेंस है और मैं ही जो हूँ यहाँ पे हेड हूँ जो लुटेरा फैमिली है उस। सेटो बोलते कि मेरा नाम सेटो है और मैं जो एक मिथ्री लेवल का एडवेंचरर हूँ। जिसके बाद यहाँ पे ये बोलता है कि ये रही आपकी जो पर्ची है वो मैंने जो आपके क्विज को जो है पूरा कर दिया है। फिर सेटो ड्रैगन फ्लावर को दे देता है। यहाँ पे लुटरा बोलती है कि आज तक किसी ने भी जो है इस क्विज को पूरा नहीं किया था, आपने जो है सही में इस क्विज को पूरा करके काफ़ी अच्छा काम किया है। मैं जो हूँ आपको इसके लिए इनाम दूंगी, आप इस घर के अंदर से जो भी मैजिकल टूल है वो जो है ले जा सकते हैं। तो सेटो बोलता है क्या मुझे वो भूल भुलैया मिल सकती है? तो यहाँ पे लुटरा बोलती कि नहीं वो नहीं मिल सकती। सेटो बोलता है कोई बात नहीं, मैं वैसे भी मजाक कर रहा था। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग नीचे जो है चले जाते हैं बेसमेंट में और यहाँ पे जो लाइटें होती हैं वो जो होती है अपने आप ही जल जाती हैं। सेटो बोलता है लगता है कि यहाँ भी मैजिक का जो है इस्तेमाल किया गया है। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग बहुत नीचे आ जाते हैं और यहाँ पे लाइटें जल जाती हैं और फिर ये लोग आगे की तरफ जा रहे होते हैं। यहीं पे लुटरा बोलती कि जो आप चीजें देख रहे हैं इनको जो हम पूरे वर्ल्ड से यहाँ पे जो है लेके आए हैं वो भी जो है इकट्ठा करके, लेकिन कुछ चीजें मेरे जो है काम की नहीं है। जैसे ये बॉल, ये जो है यहाँ पे एक ऐसा मैजिक टूल है जब आप इसे नीचे फेंकोगे तो ये जो है कूदता रहेगा, लेकिन आज तक मुझे समझ नहीं आया कि आखिरकार ये किस काम के आएगा। सेटो बोलते कि आपने इतनी सारी चीजें इकट्ठी क्यों कर रखी है? तो ये बोलते क्योंकि मुझे अच्छा लगता है। तभी सेटो यहाँ पे जो है एक मॉडल को देखता है और यहाँ पे लड़की बोलती कि ये मॉडल हमारे जो है प्लेन का है जो हमारे कंट्री में बन चुका है और हम लोग जो है उसके ऊपर से जाते हैं। फिर लड़की यहाँ पे एक रिमोट को दिखाती है और ये बोलती है कि आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे सेटो जो होता है इसको उड़ा के देख रहा होता है और इसको काफी अच्छा लग रहा होता है। लड़की बोलती है कि आपने चूज कर लिया। सेटो बोलता है अपने मन के अंदर कि ये देखने में तो काफी अच्छा लग रहा है लेकिन ये एक टॉय है, लेकिन मेरा जो बच्चे वाला दिल है वो चाहता है कि मैं इसे ले लूं, लेकिन दूसरी तरफ मेरा जो बड़े बच्चे वाला दिल है वो बोल रहा है कि नहीं अभी जो है मुझे इसे छोड़ देना चाहिए, यहाँ पे जो है और भी जो वैल्यूएबल चीजें हैं वो जो है हो सकती हैं। फिर सेटो यहाँ पे बोलता है कि मैं इसे ले तो लेता है लेकिन इसमें बहुत ज्यादा माना लगता है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि मुझे इसको जो है लेना चाहिए। और ये जो होता है प्लेन को रख देता है। जिसके बाद ये लोग आगे की तरफ जा रहे होते हैं। तभी सेटो का हाथ जो होता है एक चीज पे लग जाता है और वहाँ पे वो चीज सेटो के अंदर से माना खींचने लग जाती है और देखते हैं कि हम ये चीज कुछ और नहीं एक जो होता है गोलम होता है। यहाँ पे लुटरा अपने बंदे को बोलती है कि जल्दी करो जो चाबी है वो लेके आओ। बंदा बोलता है कि मेरे पास जो चाबी है वो नहीं है और मुझे याद भी नहीं कि मैंने उसे कहाँ पे रख दिया है। यहाँ पे हम देखते हैं कि गोलम अपने पार्ट को इकट्ठा कर रहा होता है। यहीं पे वो बंदा बोलता है कि सेटो आप जो इसे संभाल लीजिए, मुझे पता है कि मिथ्री लेवल के लिए ये मुश्किल हो सकता है, लेकिन प्लीज आप इसे संभाल लीजिए, मुझे पता है कि आप जीत नहीं पाएंगे लेकिन आप कोशिश कीजिए। सेटो बोलते हैं कि वैसे भी मैं जीतने की सोच भी नहीं रहा, मैं तो इससे सिर्फ बचने की सोच रहा हूँ। यहीं पे लुटरा बोल रही होती है जल्दी करो उस चीज को ढूंढो यहाँ पे।
यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। बंदा जो होता है उस चीज़ को ढूंढ रहा होता है। यहीं पे लूटरा बोलती कि आप टेंशन मत लीजिए, आपसे अपनी जान बचाइए, अगर कोई चीज़ टूट गई तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है। यहीं पे गोलम जो होता है सेटो के ऊपर हमला कर देता है। सेटो यहाँ पे इसके हमले से बच जाता है और वो भी जो होता है अपनी तलवार से इसके ऊपर हमला कर रहा होता है। तभी ये टीना की बातों को जो है याद करता है और ये बोलता है कि टीना ने मुझसे कहा था कि इसके सर पे कोई निशान होगा, अगर मैं उसे यहाँ पे जो दबा दूँ तो ये जो है बंद हो जाएगा, लेकिन इसके सर पे तो कोई निशानी नहीं है। जिसके बाद ये फिर से टीना की बात को याद करता है और यहाँ पे टीना बोलती कि जो निशान वाली बात है वो पुराने गोलम के लिए है, नए गोलम के लिए ऐसी कोई बात नहीं है, क्या पता उनमें कुछ चेंज आया हो, इसलिए मैं उनके बारे में नहीं जानती। तो तुम्हारे लिए अच्छा यही होगा कि तुम वहाँ से जो है भाग जाओ बस। यहीं पे जो सेटो होता है वो जो होता है अपनी डिविनिटी का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे जो गोलम होता है वो जो होता है एकदम से यहाँ पे जो है नीचे गिर जाता है टूट के। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे लूना जो होती है ये बोलती कि हमें माफ कर दीजिएगा। सेटो बोलते कि आप लोगों की इसमें कोई गलती नहीं है, मैंने ही ध्यान नहीं दिया था और मेरा हाथ इसके ऊपर लग गया, जिसके बाद इस बंदे ने मेरा जो माना है वो सोख लिया और यहाँ पे जो है जिंदा हो गया। माफी तो मुझे मांगनी चाहिए, मेरी वजह से आपका जो सामान है वो जो है बहुत सारा टूट गया और आपकी जो जगह है वो जो है पूरी गंदी हो गई। तो यहाँ पे लूना बोलती कि तुम टेंशन मत लो, यहाँ पे जो बंदे हैं वो आएंगे और इसको जो है साफ कर देंगे, हम लोग जो है आगे चल सकते हैं, अगर तुम चाहो तो। तुम चाहो तो यहाँ पे हम लोग जो है अभी भी कोई मैजिक आइटम जो है पिक कर सकते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग आगे की तरफ जा रहे होते हैं। तभी सेटो को यहाँ पे जो है एक चीज़ दिखाई पड़ती है और इस चीज़ को देखते ही सेटो काफ़ी अजीब सा जो है बिहेव करने लग जाता है। तभी यहाँ पे लूना बोलती है लगता है कि आपको ये चीज़ काफ़ी पसंद आई है, असल में ये जो है वैम्पायर का खून है, अगर आप इसे पी लेंगे तो आपको वैम्पायर की शक्तियाँ मिल जाएंगी, लेकिन मैं कंफर्म नहीं कह सकती, ये जो है अफवाह है, क्योंकि यहाँ पे कुछ लोगों ने इसे जो है पिया है तो वो लोग पागल हो गए हैं या फिर वो मर गए हैं, लेकिन ये भी जो है अफवाह है, अभी तक कभी यहाँ पे क्लियर नहीं हुआ कि आखिर इस पीने के बाद होता क्या है। आप ही सोचिए कि अगर किसी बंदे को वैम्पायर की पावर मिल भी गई तो वो थोड़ी बताएगा कि मेरे पास वैम्पायर की पावर है, वरना लोग उसको जो है मारना शुरू नहीं कर देंगे। इसलिए अभी तक जो है ये बात क्लियर नहीं हुई कि आखिरकार इसको जो है पीने के बाद क्या होता है। तो सेटो बोलते हैं कि मैंने इसको जो डिसाइड कर लिया है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सेटो अपना जो प्लेन होता है वो जो होता है टीना को दिखा रहा होता है और ये बोलता है कि प्लेन काफी ज्यादा अच्छा है, अगर तुम चाहो तो तुम भी जो है इसको उड़ाने की जो है कोशिश कर सकती हो। फिर सेटो यहाँ पे वैम्पायर के खून को दिखाता है और ये बोलते हैं कि ये रियल वैम्पायर का जो खून है वो है और मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसे पीऊँ। तो यहाँ पे टीना बोलती कि नहीं, तुम्हें जो है इसको नहीं पीना चाहिए क्योंकि इसके जो है बहुत सारे जो डार्क साइड है वो है। मैंने सुना हुआ है कि इसे पीने के बाद जो बंदे हैं वो पागल हो जाते हैं और यहाँ पे जो है कुछ बंदे जो है मर भी गए हैं, तो क्या तुम सही में इसको जो है पीना चाहोगे? तो सेटो बोलता है कि हाँ, मुझे जो है इसको पीना ही है, क्या पता इसको पीने के बाद मैं जो हूँ यहाँ पे दोबारा जो है इंसान बन जाऊँ। तो यहाँ पे टीना बोलती कि तुम जैसे हो मुझे जो है वैसे ही ठीक लगते हो, तुम्हारे पास पहले पावर नहीं थी तब भी तुमने बहुत ज्यादा मेहनत करी और तुम जो यहाँ तक पहुंचे हो, तुम जैसे हो वैसे ही ठीक हो। और सही बताऊं तो अगर तुम पूरी जिंदगी यहाँ पे जो है अंधद बन के गुजारते हो तो मुझे जो है कोई दिक्कत नहीं होती, तुम पूरी जिंदगी मेरे साथ रह सकते हो और तुम एडवेंचर का काम भी कर सकते हो। और मुझे पूरा यकीन है कि एक ना एक दिन तुम जो यहाँ पे मिथ्रिल लेवल के जो एडवेंचर है वो जो है बन जाओगे। यहाँ पे सेटो बोलता है कि वैसे मैं भी जो हूँ काफ़ी ज़्यादा घबरा रहा हूँ इस दवाई को ट्राई करने के लिए, लेकिन फिर भी मुझे जो है इसको ट्राई करना है। हो सकता है ये मेरा मौका हो यहाँ पे जो है दोबारा से जो इंसान का रूप है वो जो है लेने का। तभी टीना कहती कि मुझे याद आया कि यहाँ पे जो शीला है वो जो है तुम्हारे बारे में पूछ रही थी। तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि आखिरकार वो क्या पूछ रही थी। तो यहाँ पे टीना बोलती कि रहने दो। सेटो बोलता कि अगर तुम इस तरह से मना करोगी तो मेरी इच्छा और भी ज़्यादा बन जाएगी, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम यहाँ पे जो है मुझे बताओ कि आखिरकार वो जो है क्या कह रही थी मेरे बारे में। टीना बोलती है ठीक है मैं तुम्हें बता देती हूँ, लेकिन अगर तुम्हें इस सवाल का जवाब नहीं देना है तो तुम नहीं दे सकते हो। तो यहाँ पे सेटो बोलते हैं कि अगर ये मेरे बारे में है तो मेरे बारे में तो तुम सब कुछ जानती हो। टीना बोलती कि ऐसी कोई बात नहीं है, अभी तक तुम्हारे बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं जानती हूँ, तुम जो पूरी तरह से यहाँ पे जो मिस्ट्री से भरे हुए हो। तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि अच्छा ये बात है क्या, चलो पूछो तुम क्या पूछोगी, मैं जरूर तुम्हें जो है बताऊंगा। तो यहाँ पे टीना कहती कि मैं पूछना चाहती हूँ कि आखिरकार तुम जो यहाँ पे जो मिथ्री लेवल के एडवेंचर है वो क्यों बनना चाहते हो। तुम मेरे साथ बहुत लंबे समय से रहते हो, लेकिन मैं इसके बारे में नहीं जानती कि आखिरकार तुम जो क्यों बनना चाहते हो, क्योंकि आज तक मैंने जो है तुमसे पूछा ही नहीं, क्योंकि तुमने ही मना किया था कि यहाँ जो एडवेंचरर है उनसे जो है उनके पास्ट के बारे में नहीं पूछना चाहिए, अगर उनकी मर्जी होगी तो वो जो है खुद ही बता देंगे।
पे गे
सेटो बोलता है कि मुझे माफ कर देना, मैं तुम्हारे साथ इतने लंबे समय से हूँ लेकिन मैंने तुमको बताया नहीं। चलो ठीक है मैं तुमको अभी जो है बता देता हूँ, असल में ये जो है एक रिवेंज के लिए है।
टीना
टीना बोलती क्या रिवेंज? तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि हाँ रिवेंज, आज भी मुझे वो दिन याद है, मेरे जो फादर हैं वो जो थे एक मर्चेंट थे और वो सामान ले जा रहे थे बाहर, और मैं जो हूँ उस समय पाँच साल का था और मैं पहली बार गांव से जो है बाहर जा रहा था और साथ में मेरी जो फ्रेंड थी जूलियट वो भी जो है बाहर जा रही थी और वो बहुत ज़्यादा खुश थी। यहीं पे जूलियट बोलती है कि तुम्हें पता है सेटो, यहाँ पे जो है इस तरह के बहुत सारे टाउन है और मैं उन सभी टाउन को यहाँ पे जो है देखना चाहती हूँ। सेटो बोलता है कि अगर मैं बाहर गया तो यहाँ पे जो है मैं खो जाऊंगा और मुझे बाहर जाने से अकेले बहुत ज़्यादा डर लगता है, क्या पता डाकू मुझे जो है यहाँ पे उठा लें। जूलियट बोलती है कि तुम सही में बहुत ज़्यादा डरपोक हो, तुम्हें पता है कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं यहाँ पे एक जो है एडवेंचर बनूंगी। सेटो जो होता है चौंक जाता है और ये बोलता है क्या तुम एक एडवेंचर बनना चाहती हो?
हो।
जूलियट बोलती है कि आराम से बोलो वरना मेरी ग्रैंडमा को पता लग गया तो वो जो है मुझे डांटेंगी। जब मैं एडवेंचरर बन जाऊंगी तो मैं पूरी दुनिया को घूमना चाहती हूँ और यहाँ पे जो चीज़ें हैं उनको जो है देखना चाहती हूँ। तुम्हें पता भी नहीं होगा सेटो कि यहाँ पे जो दुनिया है वो कितनी सुंदर है, यहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हम देख सकते हैं, तुम जो अभी तक बाहर नहीं गए होगे है ना। सेटो बोलता कि नहीं, लेकिन जो तुम कह रही हो वो जो है बहुत ज्यादा खतरनाक है। तो यहाँ पे जूलियट बोलती कि तुम चिंता मत लो, जब मैं यहाँ पे एडवेंचर बन जाऊंगी तो मैं बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनूंगी और मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगी और तुम भी मेरे साथ घूमने जो है चल सकते हो। यहीं पे जो टीना होती है ये बोलती कि मैं सोच भी नहीं सकती कि जब तुम छोटे थे तो तुम इतने डरपोक हो गए, मुझे लगा था कि तुम बचपन से ही अपनी जो तलवार है उसको पकड़ के जो है प्रैक्टिस करते होगे, वो भी जो है हर दिन। तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि मैं हर दिन प्रैक्टिस नहीं करता था।
जो जूलियट थी वो जो है हर दिन प्रैक्टिस किया करती थी। बचपन में मैं तो बहुत ज़्यादा ही कमज़ोर बच्चा था, लेकिन मुझे फिर भी यकीन नहीं हो रहा था कि वो दिन मेरे जो है पेरेंट्स का आखिरी दिन होगा और जूलियट का आखिरी दिन होगा। टीना बोलती है क्या मतलब? सेटो बोलते कि जब हम लोग आगे की तरफ जा रहे थे तभी यहाँ पे हमारे जो बग्गी है उसके ऊपर जो है हमला कर दिया गया था मॉन्स्टर द्वारा और मेरी जो ग्रैंडमा है वो जो है मर गई थी और साथ ही जो मेरे पेरेंट्स है वो भी जो है मर गए थे और जो मॉन्स्टर है वो मेरे आगे खड़ा था।
और
ग्रैंडमा बोल रही थी तुम लोग भाग जाओ, लेकिन मुझसे भागा नहीं जा रहा था। तभी यहाँ पे जूलियट ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे जो है यहाँ पे आगे घसीट कर ले गई और उस समय तक मैं और जूलियट ही जिंदा जो है बचे थे और सभी लोग मर चुके थे। जिसके बाद हम लोग एक जगह पहुंच गए और हमें लगा कि हम लोग बच गए, लेकिन हमें क्या पता था कि जो मॉन्स्टर है वो जो है हमारे साथ खेल रहा है। तभी हम देखते कि यहाँ पे मॉन्स्टर जो है ऊपर आ जाता है और ये जो होता है इनके ऊपर हमला करने के लिए नीचे आ जाता है। सैटो बोलता है कि मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिरकार मैं क्या करूं। तभी यहाँ पे मॉन्स्टर ने हमला कर दिया मेरे ऊपर, लेकिन जूलियट बीच में आ गई, उसने जो है मुझे धक्का दे दिया। मॉन्स्टर ने जो है जूलियट को मार दिया। सैटो फिर जूलियट के पास जाता है और ये बोलता है कि आखिरकार तुमने ऐसा क्यों किया। तो यहाँ पे जूलियट बोलती कि मैंने तुमको प्रॉमिस किया था कि मैं तुमको प्रोटेक्ट करूंगी, इसलिए मैंने तुमको जो है प्रोटेक्ट किया है अभी। तभी हम देखते कि मॉन्स्टर यहाँ पे जो है आ जाता है इनके ऊपर हमला करने के लिए, लेकिन तभी एक एडवेंचर बीच में आ जाता है और वो जो होता है आके मॉन्स्टर से जो है फाइटिंग करना शुरू कर देता है और मॉन्स्टर को यहाँ पे जो होता है मार रहा होता है और तभी एकदम से वो जमीन में तलवार मारता है, जिसके बाद मॉन्स्टर डर के मारे यहाँ से जो है भाग जाता है और फिर यहाँ पे एडवेंचर जो होता है बच्चे के पास आ जाता है, यानी कि सेटो के पास।
को
सेटो बहुत ज्यादा गुस्से में होता है और ये बोलता है कि आखिरकार क्यों तुम जो जल्दी क्यों नहीं आए। तो यहाँ पे एडवेंचर बोलता है कि मुझे माफ करना, मैं जो जल्दी नहीं आ पाया। सेटो यहाँ पे टीना को बोलता है कि उस बंदे ने मुझे जो है यहाँ पे बचा लिया था जो वुल्फ है उससे, और जिसके बाद उसने जो है मुझे अपना जो गांव है वहाँ पे जो है छोड़ दिया था। फिर हम देखते कि सेटो यहाँ पे जो होता है एक पेड़ के नीचे खड़ा होता है, वहीं पर एडवेंचरर उसके पास जो है आ जाता है। सेटो पूछता है कि मुझे एक जो है एडवेंचरर बनना है। एडवेंचरर पूछता है कि आखिरकार क्यों। सेटो बोलता है क्योंकि जो मेरी फ्रेंड है वो जो थी एक एडवेंचर बनना चाहती थी, इसलिए मैं उसके लिए यहाँ पे जो है एक एडवेंचर बनूंगा। तो यहाँ पे जो बंदा होता है ये पूछता है कि अभी तक तुम कितने साल के हो। सेटो बोलता है कि मैं अभी पाँच साल का हूँ। तो यहाँ पे बंदा बोलता है कि जब तक तुम पंद्रह साल के नहीं हो जाते जब तक तुम्हें यहाँ पे इंतजार करना पड़ेगा, पंद्रह साल होने के बाद ही तभी तुम जो गिल में रजिस्टर जो है कर सकते हो। तुम्हारे पास अभी जो है पूरे दस साल है, जब तक तुम चाहो तो यहाँ पे रह के ट्रेनिंग कर सकते हो। तुम्हें यहाँ पे बहुत सारी चीजों को जो है सीखना पड़ेगा, तुम्हें जो है पहले पढ़ना लिखना सीखना पड़ेगा और जो मॉन्स्टर है उनके बारे में सीखना पड़ेगा। तुम्हारे गाँव में एक जो है ओल्ड लेडी है, तुम जाओ और उनको जो है मनाओ क्योंकि वो एक हंटर है और वो जो है तुम्हें यहाँ पे जो पौधे हैं उनके बारे में जो है सिखा देगी, तभी तुम जो आगे का जो प्रोसीजर है उस पर जो है जा सकते हो। सेटो यहाँ पे बोलता है मुझे लगा था कि यहाँ पे बाकी बंदों की तरह वो जो है मुझे गुड लक बोल के चला जाएगा, लेकिन उस बंदे ने मुझे बहुत ज्यादा डिटेल में यहाँ पे जो है सब कुछ बताया। और यहाँ पे हम उस एडवेंचर को देखते हैं जो बोलता है कि मेरा नाम रूक है और मैं जो एक मिस्ट्री लेवल का एडवेंचर हूँ और जब तुम एडवेंचर बन जाओगे तब तुम मुझसे जो है मिलने जरूर आना। अब मुझे ये नहीं पता कि मैं उस समय तक जिंदा रहूंगा कि नहीं रहूंगा।
अगर मैं ज़िंदा रहता हूँ तो मैं ज़रूर उस समय जो है एक एडवेंचर बनूँगा और तुम मुझसे मिलने आना ज़रूर। यहाँ पर टीना बोलती कि मैं समझ नहीं पा रही कि मैं तुम्हें यहाँ पे लकी बोलूँ या अनलकी बोलूँ, क्योंकि तुमने यहाँ पे एक मिथ्री लेवल से जो है मिले थे और साथ में एक ड्रैगन से भी मिले थे, वो भी जो है इतने कम उम्र में। तो यहाँ पे सेटो बोलते हैं कि मुझे जल्दी से जो है यहाँ पे मिथ्री लेवल का एडवेंचर बनना है और फिर यहाँ पे उस मॉन्स्टर को मारना है जिसने जूलियट को मारा था और मेरे पेरेंट्स को, मैं उस मॉन्स्टर को नहीं छोड़ूँगा। जिसके बाद यहाँ पे सेटो जो होता है उस खून को पी लेता है और यहाँ पे एकदम से जो है इसके बॉडी में बदलाव जो है आने लग जाता है और ये बहुत तेज़ी से चीखता है और यहीं पे सेटो उल्टी करना भी शुरू कर देता है। यहाँ पे जो टीना होती है वो कहती है कि आखिरकार सेटो तुम्हें हुआ क्या है। यहीं पे जो सेटो होता है ये बोल रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कि जैसे मेरी बॉडी दोबारा जो है बन रही है यहाँ पे, लेकिन मुझे यहाँ पे एक खतरनाक मॉन्स्टर नहीं बनना, मुझे जो है यहाँ पे एक जो सिंपल इंसान बनना है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे जूलियट जो होती है इसको संभाल रही होती है और ये बोलती है कि सेटो तुम्हें जो वापस आना पड़ेगा। यहीं पे नेक्स्ट सीन में हम देखते कि सेटो यहाँ पे सो रहा होता है और ये बोलता है कि मुझे और सोना है क्योंकि मुझे बहुत टाइम हो गया है यहाँ पे जो है सोए हुए। जब से मैं अंधत बना हूँ मैं जो हूँ यहाँ पे ठीक से नहीं सोया हूँ, मेरी जो नींद है वो जो है पूरी गायब हो गई है और यहाँ पे जब से मैं अंधत बना हूँ मुझे जो है काफी ज्यादा बदलाव जो है आ गए हैं। हर टाइम मेरी जो स्किन है वो जो है यहाँ पे इवोल्व होती रहती, लेकिन यहाँ पे जब स्किन इवोल्व होती तो उसका जो दर्द है वो जो है बहुत ज्यादा ही भयंकर होता था। मुझे जो है उस दर्द को यहाँ पे झेलने में काफी दिक्कत होती थी और धीरे धीरे मैं जो अपनी उम्मीद को खो रहा था। मुझे लग रहा था कि जैसे मेरी इंसानियत वो जो है खत्म हो रही है। और जिसके बाद हम देखते हैं कि हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पे सेटो उठता है और ये बोलता है कि आखिरकार टीना तुम क्या रीड कर रही हो। तो यहाँ पे ये बोलती है कि आखिरकार तुम उठ गए हो। फिर टीना बोलती कि असल में मैं जो हूँ वैम्पायर के बारे में यहाँ पे जो है रीड कर रही थी। असल में दो तरह के वैम्पायर होते हैं, एक जो है बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं और एक जो होते हैं बहुत ज्यादा ही कमजोर होते हैं। यहाँ पे खतरनाक वाले मॉन्स्टर को देखना तो बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, लेकिन यहाँ पे तुम कमजोर वाले मॉन्स्टर को बड़े आराम से देख सकते हो। तो सेटो बोलता है लेकिन आखिरकार तुम इनके बारे में रीड क्यों कर रही हो। तो यहाँ पे टीना बोलती कि तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारा जो एक्सपेरिमेंट है वो जो है काम कर गया, तुम फाइनली अब जो है इवोल्व हो चुके हो। फिर सेटो यहाँ पे अपने हाथ को देखता है और ये देखता है कि ये यहाँ पे जो है इंसान की तरह दिखने लग गया है। टीना बोलती कि अपने क्लोथ को जो है उतारो ताकि मैं चेक कर पाऊँ कि आखिरकार तुम जो है कैसे मॉन्स्टर बने हो। जिसके बाद ये उतारता है तो ये देखता है कि इसके पीछे यहाँ पे जो है पंख है। टीना बोलती है ये तो कमाल है, यहाँ पे जो सेटो होता है वो जो होता है पंख का जो साइज होता है वो छोटा बड़ा कर सकता है। टीना बोलती है तो काफी अच्छी बात है, लेकिन बस एक ही दिक्कत है कि मैं तुम्हारा जो लेवल है वो जो है नहीं समझ पा रही कि आखिरकार तुम कौन से लेवल के जो एम्पायर हो बने हो। अगर तुम लो लेवल के एम्पायर हो तो तुम्हारे पास जो पंख है वो नहीं होना चाहिए थे, लेकिन चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे तुम अपना जो माउथ है वो दिखाओ। तो यहाँ पे सेटो अपने मुंह को दिखाता है और ये बोलती है कि सही में तुम्हारे जो मुंह के दांत है वो जो है काफी ज्यादा अच्छे हैं और यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं। फिर टीना बोलती है कि चलो अपनी आंखों को दिखाओ, जिसके सेटो अपनी आंखों को दिखाता है और इसकी आंखें लाल होती हैं। तो यहाँ पे टीना कहती है कि वैसे इसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यहाँ पे ज्यादातर बंदे उनकी जो आंखें होती है वो लाल होती हैं। तो फाइनली सेटो तुमने जो है यहाँ पे कर दिखाया, अब तुम इस रूप के साथ यहाँ पे जो एडवेंचर गिल है उसमें जो है जा सकते हो और यहाँ पे बड़े आराम से जो है इधर उधर घूम भी सकते हो। बस तुम्हें एक ही बात का ध्यान जो है रखना पड़ेगा, वो बात यह है कि तुम्हें अपना जो पंख है उनका जो है कुछ करना पड़ेगा। वही जो है थोड़ी बहुत जो प्रॉब्लम है वो जो है दे सकते हैं। लेकिन फ्री सेटो, मैं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा खुश हूँ, तुम फाइनली अब जो वापस आ गए, वेलकम होम सेटो। तो यहाँ पे सेटो बोलता है कि तुम्हारा शुक्रिया, फाइनली मैं आ गया वापस।
दोस्त।
तो ये एपिसोड खत्म हो गया है और ये सीजन भी खत्म हो गया है। अब आपको मैं अगले सीजन में ही मिलूंगा, जब इसका अगला सीजन आएगा तो आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। तो मिलता हूँ मैं आपको अगले सीजन के अंदर, जब तक के लिए बाय बाय।